नमस्कार भैया और बहनी, और एग्जाम में आप दोगे फोर अगर आपने पढ़ लिया अच्छे से चैप्टर फोर। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप जानते हो क्लास नाइन्थ के साइंस का चैप्टर फोर है structure of atom. तो इसके बारे में एकदम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं कि structure of atom होता क्या है, यानी कि इस चैप्टर की जितने भी कॉन्सेप्ट है सबको एकदम खखोर खखोर के पढ़ लेंगे ताकि एकदम दिमागों में बैठ जाए, कोई क्वेश्चन छूटे ना। और ये चैप्टर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस आपके निजी लाइफ से भी, यानी कि आप जब आगे पढ़ाई करोगे फिजिक्स विजिक्स की तो उसमें भी आपको ये जरूर पूछा जाएगा एटम के बारे में। आई होप आप समझे होंगे कि कितना इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए चैप्टर। आइए पढ़ते हैं चैप्टर को। देखिए चैप्टर का नाम है भैया structure of atom. तो structure of atom का मतलब क्या है, यानी कि जो एटम है उस एटम का क्या स्ट्रक्चर है उसी के बारे में हमें पढ़ना है। अब बहुत से लोग मूड़ी खजुआने लगेंगे, यार ये एटम क्या होता है, तो आपको मैं बता दूं एटम होता है दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो दीवार हो गया, चाहे कुर्सी हो गया, चाहे मेज हो गया, चाहे कपड़ा हो गया, चाहे लेटरिन हो गया, कोनो भी चीज़ हो गया दुनिया में, वो सब किससे बने हैं, वो सब छोटे छोटे एटम से मिलकर बने हैं। यानी कि जो सबसे छोटा वाला भाग होता है, एकदम जो सबसे छोटा होता है ना, उसी को हम एटम कहते हैं। अब बहुत से लड़कों क्या करते हैं, कभी कभार खेत वेत में जाते हैं आम तोड़ने के लिए और ढेला उठा लेते हैं। तो जब ढेलवा उठाते हैं ना, तो देखेंगे जब ढेलवा फेंकते तो उनके हाथों में कुछ चुरकुना लग जाता है ढेला का। तो देखेंगे जो चुरकुना लगा रहता है, छोटे छोटे जो पार्टिकल्स लगे रहते हैं, उस पार्टिकल का भी अगर आप हजारों लाखों गुना छोटा कर दो और काट के निकाल दो उसका हजारों लाखों गुना, तब जाकर आपको कहीं एटम मिलेगा। तो एटम समझ जाओ कितना छोटा होता है। इस एटम को आप आंख से नहीं बल्कि माइक्रोस्कोप से भी ठीक से नहीं देख पाओगे, इतना ज़्यादा छोटा होता है ये एटम। तो एटम तो आप समझोगे कितना छोटा होता है, इसको आप आंख से नहीं देख सकते, और इसी के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। ये एटम रियल में कुछ ऐसा दिखाई देता है। अब आप समझ जाओ कि साइंटिस्ट कैसे इसकी स्टडी किए होंगे, इसी के बारे में आज हमें पढ़ना है। सोचो साइंटिस्ट इतने सालों से इसकी स्टडी करते आ रहे हैं, आज आप एक एक घंटा में इसको पढ़ लोगे। देखो शुरू करते हैं एटम के बारे में। तो पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था atom is the smallest entity, यानी कि जो एटम होता है वो एकदम सबसे छोटी एंटिटी होता है किसी भी चीज़ की। जैसे कपड़ा हो गया तो कपड़ा एकदम जो सबसे छोटा भाग होता है, एकदम सबसे छोटा, एकदम महीन वाला, जिसको कि आप आंख से भी नहीं देख पाओगे, वही एटम कहलाता है। तो पहले ऐसा कहा जाता था कि ये जो एटम होता है ये सबसे छोटा एंटिटी होता है, सबसे छोटा भाग होता है। लेकिन उसके बाद कोनो साइंटिस्ट आए और वो कहे कि नहीं भैया सबसे छोटा नहीं होता है, इस एटम के भी अंदर कुछ ना कुछ पाया जाता है, और वो जो चीज़ पाया जाता है उसको हम कहते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल। यानी कि एटम सबसे छोटी एंटिटी नहीं है, उसके भी अंदर वह चीज़ पाया जाता है, वो सबसे छोटा एंटिटी है। क्या क्या पाया जाता है इसको समझते हैं। तो एटम के अंदर जो चीज़ें पाई जाती हैं उसको हम सब एटॉमिक पार्टिकल कहते हैं। ये सब एटॉमिक पार्टिकल कुछ इस तरीके से हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। यानी कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पाया जाता है। आप बहुत पहले सुनते आ रहे होगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, आज आप पढ़ोगे ये होता क्या है। तो देखो atom के अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, इसी को हम सब एटॉमिक पार्टिकल कहते हैं। यहाँ पर देखोगे एटॉमिक आ रहा है यानी कि atom, तो atom के जो पार्टिकल होते हैं उसे हम सब एटॉमिक पार्टिकल कहते हैं। वो कुछ इस तरीके से होते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। अब देखो यहाँ पर atom की ये इमेज आ गई। तो ये जो atom है ना, तो atom में देखोगे आप भैया जो किनारे किनारे ऐसे बिंदी बिंदी ऐसा लगा है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन है। और बीच में आप देखोगे एक तो छोटा सा है वो, उसको हम कहते हैं nucleus. तो ये जो nucleus होता है उसी के अंदर पाया जाता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो देखोगे उसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मौजूद है। तो अब ये देखो वही चीज़ मैंने यहाँ पर बना रखा है, चाहे जैसे बना हो समझ लेना। तो देखोगे ये जो किनारे किनारे ऐसे ऐसे बिंदी बिंदी है, इसको हम कहते हैं क्या, electron, E L E C T R O N, electron. और बीच में जो रहता है ये भैया, इसको हम कहते हैं nucleus. Nucleus के ही अंदर पाया जाता है भैया प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। तो ये जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है ये बीच में होता है और nucleus यहाँ पर होता है। अब देखो ये बीच वाले को हम कहते हैं nucleus. अब nucleus हम लोग के भी अंदर होता है। हाँ अब पहुँच गए होगे वहाँ, वहाँ नहीं, ये पेटवा वाले nucleus, धुनिया, तो ये क्या है <laughs> nucleus, रियल में nucleus नहीं, मजाक कर रहा हूँ। देखो ये हो गया nucleus और किनारे किनारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब ये जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, ये nucleus कैसे चक्कर लगाता रहता है, हमेशा ऐसे चक्कर लगाता रहेगा। जितने nucleus हैं वो सब अपने जहाँ जहाँ पर स्थित है ना, ऐसे ऐसे चक्कर लगाते रहते हैं। कौन, इलेक्ट्रॉन nucleus का चक्कर लगाता है। और nucleus में क्या क्या है, प्रोटॉन है और न्यूट्रॉन है। जैसा पिक्चर उच्चर देखे होगे उसमें जो हीरोइन रहता है, तो जब हीरोइनियक हीरो पा जाता है ना, तो उसका चार चारों तरफ यारी बगल हमेशा चक्कर लगाता रहता है। वैसे इलेक्ट्रॉन भी क्या करता है, nucleus का हमेशा चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। तो यहाँ तक आप समझ गए। अब देखो अब आगे चलते हैं। देखो ये जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, इलेक्ट्रॉन भैया इसको हम ई माइनस से रिप्रेजेंट करते हैं, प्रोटॉन को हम पी प्लस से रिप्रेजेंट करते हैं, न्यूट्रॉन को हम एन जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, उसके पास भैया माइनस का चार्ज रहता है, इसलिए इसको हम ई निगेटिव कहते हैं, यानी कि इसके पास निगेटिव का चार्ज है। और प्रोटॉन के पास भैया पॉजिटिव का चार्ज रहता है, इसलिए इसको हम पी प्लस से डिनोट करते हैं। न्यूट्रॉन, जो न्यूट्रॉन रहता है भगवती धरा, उसके पास कोनो चार्ज नहीं रहता, इसलिए इसको हम एन जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं, इसके पास चार्ज जीरो रहता है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि भैया ये पॉजिटिव निगेटिव का मतलब क्या है। देखो भैया चार्ज जानते ही होगे आप। अब ये चार्ज एक तो पॉजिटिव होता है, एक तो निगेटिव होता है। तो इलेक्ट्रॉन के पास निगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन के पास पॉजिटिव चार्ज होता है। जैसे कि आपके आरी बगल जो आंटी उंटी जी होंगी उनको भी आप देखोगे कोनो कोनो आंटी बड़ी दुष्ट रहती है, एकदम निगेटिविटी उनके अंदर भरी पड़ी रहती है, तो पूरा निगेटिव रहती हैं। कैसा रहती हैं, इलेक्ट्रॉन की तरह रहती हैं। और कोनो कोनो आंटी मस्त रहती हैं, मस्त का मतलब अच्छी रहती हैं, ठीक है, अच्छी रहती हैं, उनके अंदर पॉजिटिविटी भरी रहती है, पॉजिटिव रहती हैं तो प्रोटॉन की तरह हैं। और कौनो कौनो आंटी काम चलाऊ रहती हैं, मतलब ठीक ठाक रहती हैं, ना अच्छी रहती हैं ना गंदी रहती हैं, तो न्यूट्रॉन रहती हैं। <laughs> समझ गए ना।
तो देखो वैसे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन भी है। इलेक्ट्रॉन पे माइनस का चार्ज रहता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव का चार्ज, और न्यूट्रॉन के पास कोनो चार्ज नहीं रहता। देखो इलेक्ट्रॉन जो रहता है ना, इसके पास कितना चार्ज रहता है, अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसके पास जो भैया जो चार्ज होता है वो निगेटिव का चार्ज होता है। कितना होता है? 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइन्टी कुलम, तो इतना चार्ज होता है। अब बहुत से लोग मुड़ी खजुआने लगे होंगे, यार यहाँ पर क्या बोले, यहाँ पर मैं बोला कुलम। ये जो कुलम होता है ये भैया चार्ज की यूनिट होती है। जैसे आप अपना वजन वजन जोखते होगे, एक किलो, दो किलो, तीन किलो, तो ये जो किलोग्राम है ये एक यूनिट होती है वजन की। वैसे जो चार्ज की यूनिट होती है वो होती है कुलम, यानी कि आप चार्ज को कुलम में नापते हो कि एक कुलम, दो कुलम, तीन कुलम। वैसे इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है वो one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कुलम होता है। यहाँ तक समझे। वैसे प्रोटॉन पे जो चार्ज होता है वो कुछ इतना होता है, जितना न्यूट्रॉन पे चार्ज होता है उतना ही प्रोटॉन पे चार्ज होगा, लेकिन प्रोटॉन पे प्लस का चार्ज होगा, न्यूट्रॉन पे माइनस का चार्ज होगा। तो इस पे निगेटिव का चार्ज, इस पे पॉजिटिव का चार्ज। देखो पॉजिटिव 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइन्टी कूलम, तो जितना इस पे चार्ज उतना इस पे चार्ज, बस इस पे निगेटिव का, इस पे पॉजिटिव का। और न्यूट्रॉन भगवती धर न्यूट्रल है, इसके लगे कौन चार्ज नहीं रहता। तो यहाँ तक आप समझिए। अब देखो कभी कभार कोनो कोनो मनई आ जाता है और आपसे पूछ लेता है, कहता है कि भैया इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है ये बताओ, तो आप ऐसे याद करके बता सकते हो। लेकिन कोनो कोनो लड़कियों बड़ा स्मार्ट बनने लगते हैं और वो आपसे पूछ लेते हैं कि भैया बताओ पूरे एटमों पर कितना चार्ज होगा। अब इसको बताओ, तो इसको कैसे बताओगे? तो इसको कुछ इस तरीके से बताओगे। देखो एटम के अंदर ये इलेक्ट्रॉन है, इलेक्-, जितने एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही एटम के अंदर प्रोटॉन होते हैं, ये भी जान जाओ आज से, ठीक है। जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही प्रोटॉन होंगे। इन सब के बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी तक तो यहाँ तक तो जानो। तो इलेक्ट्रॉन कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बीच वाला नहीं लिए हैं तब जाकर बारह हैं। तो बारह कितने हैं? इलेक्ट्रॉन है, बीच वाला तो न्यूक्लियस है, तो बारह इलेक्ट्रॉन है। तो बारह इलेक्ट्रॉन है यानी कि बीच में न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन कितने होंगे? प्रोटॉन भी बारह होंगे। तो आप देखो जितने प्रोटॉन हैं उतने न्यूट्रॉन भी हैं। हमेशा कोई भी अगर आप एटम लोगे, जितने उसमें इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही उसमें प्रोटॉन होंगे। यहाँ तक आप समझे। अब देखो जितना इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज है उतना प्रोटॉन के पास भी चार्ज है, लेकिन इस पे पास निगेटिव चार्ज है, इसके पास पॉजिटिव चार्ज है। तो जब निगेटिव और पॉजिटिव मिलेंगे दोनों खत्म हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। अब इसको एक एग्जांपल से समझो, जैसे मान लो मुझे कोनो पीछे से धक्का लगा रहा है, कोनो आगे से धक्का लगा रहा है, मतलब यहाँ से धक्का लगा रहा है, ठीक है। तो कोनो पीछे से लगा है, कोनो आगे से, पीछे से, आगे से। लेकिन एक समय क्या हुआ, जौन पीछे वाला धक्का लगा रहा है और जौन आगे धक्का लगा रहा है, दोनों सेम ताकत लगा रहे हैं। तो ना मैं आगे जाऊँगा ना पीछे जाऊँगा, ना आगे जाऊँगा ना पीछे जाऊँगा, इसे बीच में रुक जाऊँगा। तो वैसे एटम के भी साथ होता है, जितना ये ताकत लगाता है उतना ये ताकत लगाता है, तो एटम पे कोनो चार्ज नहीं रहता, प्लस माइनस कट जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो एटम के अंदर जीरो चार्ज होता है, ये समझो, क्योंकि जितना न्यूट्रॉन के चार्ज उतना प्रोटॉन का भी प्लस माइनस जीरो हो जाएगा। और न्यूट्रॉन भगवती धरी कोनो चार्ज नहीं रखे रहता। अब बात करते हैं ये इलेक्ट्रॉन का कितना मास होता है, तो इसका मास होता है nine point one one into ten की power minus thirty one kilogram, इतना होता है। अब आप सोचोगे किलोग्राम आ गया कितना बड़ा होता है, तो देखो यहाँ पर आप देखोगे माइनस थर्टी वन लिखा है, यानी दस के पीछे थर्टी वन जीरो लगा दो और फिर जाकर एक किलोग्राम का उतना आप भाग कर दो, तब जाकर कहीं ये निकल कर आएगा। सोचो अरबों खरबों पता नहीं कितने में चला जाएगा, शायद बोर्डो में नाम आए इकतीस जीरो। अब देखो प्रोटॉन का कितना मास होता है, तो उसका कुछ इतना होता है one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। जो प्रोटॉन होता है वो हल्का सा बड़ा होता है इलेक्ट्रॉन से, ठीक है। तो प्रोटॉन जो बीचवा में है वो इलेक्ट्रॉन से थोड़ा सा बड़ा होता है, इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा छोटा होता है प्रोटॉन के भी मुकाबले। और जो न्यूट्रॉन होता है वो जितना प्रोटॉन का मास होता है उतना ही न्यूट्रॉन का भी मास होता है। तो यहाँ तक तो आप समझिए एटम के बारे में थोड़ा बहुत जाने। अब चलते हैं आगे। देखो अब बात करते हैं इसकी खोज किसने की थी, तो इलेक्ट्रॉन की खोज किए थे सर जे जे थॉम्सन, और प्रोटॉन की खोज किए थे सर गोल्ड स्टीन, और न्यूट्रॉन की खोज किए थे सर चैडविक। बहुत से लड़कों ने यहाँ सैंडविच लिख के दे दे रहे हैं, चैडविक होता है। अब बात करते हैं क्या होता है भैया एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर देखोगे एटॉमिक नंबर और जेड से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब क्या करोगे भैया, साइंटिस्ट वैसा बना दिए हैं। तो एटॉमिक नंबर होता क्या है इसके बारे में समझते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन, जितना प्रोटॉन है एक एटम के अंदर वही उसका एटॉमिक नंबर कहलाता है। जैसे मान लो इस एटम के अंदर कितने प्रोटॉन होंगे, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने प्रोटॉन होंगे। तो यहाँ पर बारह इलेक्ट्रॉन है, यानी बीच में बारह प्रोटॉन होंगे, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यानी कि जितने प्रोटॉन होते हैं एक एटम के अंदर वही उसका एटॉमिक नंबर कहलाता है। अब बहुत से लोग क्या करते हैं, प्रोटॉन की जगह यहाँ इलेक्ट्रॉन लिख देते हैं, क्योंकि जितने प्रोटॉन हैं वो उतने ही इलेक्ट्रॉन हैं। तो चाहे आप प्रोटॉन लिखो चाहे इलेक्ट्रॉन लिखो, कोई मतलब है, कोई मतलब नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, हमेशा आप प्रोटॉन ही लिखना, इलेक्ट्रॉन मत लिखना। कभी कभार क्या होता है ना, कोनो साइंटिस्टों बड़ा चतुर रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, हे ही कोनो सिस्टम लगाते हैं और हे इलेक्ट्रॉनों घचाक खींच लेंगे। तो ये इलेक्ट्रॉनों जब घचाक खींच लिए तो यहाँ पर केवल ग्यारह ही इलेक्ट्रॉन बचे रह गए और बीच में प्रोटॉन बारह के बारह ही हैं। तो तब भी इसका एटॉमिक नंबर कितना होगा, बारह ही होगा, भले एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाए, समझ गए। लेकिन साइंटिस्ट जो हैं वो प्रोटॉन को नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि प्रोटॉन अंदरवा बहुत ज़्यादा अंदरवा होता है, तो वहाँ से वो प्रोटॉन को नहीं निकाल सकते, लेकिन इलेक्ट्रॉन को वो निकाल सकते हैं। इस घचाक खींच लें, निकल गया, समझ गए। तो इसलिए एटॉमिक नंबर जो होता है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है। बात करते हैं मास नंबर क्या होता है। मास नंबर को ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो एक एटम के अंदर जितना प्रोटॉन होता है, जितना न्यूट्रॉन होता है, वही उसका मास नंबर होता है। तो प्रोटॉन न्यूट्रॉन कहाँ होता है, यहाँ बीच में होता है। तो यहाँ पर जितना प्रोटॉन होगा, जितना न्यूट्रॉन होगा, वही उसका मास नंबर कहलाएगा। मान लो यहाँ बारह ठो प्रोटॉन है, मान लो बारह ठो ही न्यूट्रॉन भी हैं, तो बारह बारह चौबीस, तो चौबीस उसका मास नंबर हो जाएगा। तो आई होप आप समझे होंगे, यहाँ तक, यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा, मस्त मस्त लग रहा होगा पढ़ने में।
अब चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। तो अभी तक हमने पढ़ लिया कि एक atom किस तरीके से होता है, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। अब हम समझते हैं कि atom की खोज किस तरीके से हुई, कौन-कौन से साइंटिस्ट आए। तो आपकी बुक में सबसे पहले दिया गया भैया थॉम्सन मॉडल, फिर दिया गया है रदरफोर्ड मॉडल, फिर दिया गया है बोर एटॉमिक मॉडल। तो एक एक करके सबको पढ़ेंगे। शुरुआत करते हैं हम थॉम्सन मॉडल से। तो देखिए भैया, थॉम्सन एक ठो साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने एक ठो एक्सपेरिमेंट अपना किया होगा जिसका नाम रखा होगा थॉम्सन मॉडल। और थॉम्सन मॉडल को हम एक ठो और नाम से बुलाते हैं प्लम पुडिंग मॉडल। तो इसी के बारे में हमें पढ़ना है। ये प्लम पुडिंग मॉडल कभी कभार पूछ लिया जाता है एक नंबर में। तो इन्होंने भैया दो पॉइंट दिए थे अपने, इन्हीं दोनों पॉइंट के बारे में पढ़ना है। तो इन्होंने कहा था atom के बारे में, an atom consist of positive charge sphere and electron are embedded in it. इसका मतलब ये है कि जो एक atom होता है वो एक स्फीयर की तरह होता है और उसके अंदर पूरा पॉजिटिव चार्ज भरा हुआ रहता है, और जो इलेक्ट्रॉन रहता है वो एम्बेडेड होता है, यानी कि धंसा हुआ होता है कुछ इस तरीके से। तो ये देख रहे हो, ये एक स्फीयर है, इसके अंदर भैया ये जो आपको बिंदी बिंदी दिख रही है ये इलेक्ट्रॉन धंसा हुआ है, और बाकी जितना इसके अंदर खाली जगह है वो सब क्या है, वो सब पूरा पॉजिटिव चार्ज से भरा हुआ है, ये सब पूरा पॉजिटिव चार्ज से भरा हुआ है। तो ये थॉम्सन ने कहा था। तो अब आप खुद अपने फेफड़े सोचो कि ये जो थॉम्सन मॉडल है ये क्या सही कह रहा है? तो बिल्कुल सही नहीं कह रहा है, क्योंकि अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि atom किस तरीके से होता है। भैया उसके अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होता है, उसके बीचों में एक ठो nucleus होता है। ये nucleus व्यूक्लियस का डरबे नहीं किए। इन्होंने कहा एक ठो स्फीयर टाइप का atom होता है, उसके अंदर पूरा पॉजिटिव चार्ज भरा रहता है और ऐसे ऐसे कहीं के धंसा रहता है इलेक्ट्रॉन। तो ये बात तो पूरी गलत है। तो इनका जो पहला वाला पॉइंट था ना वो पूरी तरीके से गलत था। और इन्होंने कहा था कि भैया जो एक atom होता है वो कुछ वाटरमेलन की तरह होता है। वाटरमेलन का मतलब जानबे करते हुए तरबूजा। तो जो तरबूजा होता है, अगर उसका एक तरबूजा एकदम फांकी काट के निकाल दो, तो जब फांकी काट के निकालोगे तो उसके अंदर देखोगे कुछ लाल लाल भरा रहता है, और देखोगे उसमें बीए होते हैं काले काले छोटे छोटे। तो वो जो लाल लाल पूरा भरा हुआ है उसको आप मान सकते हो कि वो पूरा पॉजिटिव चार्ज है, और वो जो धंसा हुआ है बीया वो आप मान सकते हो इलेक्ट्रॉन है, यानी कि वो निगेटिव चार्ज है। तो भैया तरबूजा और के एक घुसा दिए थे किसमें, atom में। तो इस तरीके से उन्होंने एग्जाम्पल देख कहा था कि इस तरीके से एक atom होता है। तो ये पूरी बात गलत थी। लेकिन अब ये दूसरा पॉइंट भी अपना रखते हैं, कहते हैं कि दूसरा पॉइंट इनका जो रहता है ना वो सही रहता है। क्या बताते हैं ये, the negative and positive charge, negative and positive charge are equal in magnitude, so the atom as a whole is electrical neutral. इसका मतलब ये है कि जो एक atom होता है उसके अंदर का जो निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज रहता है वो इक्वल होता है मैग्नीट्यूड में। इसका मतलब ये है कि जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही निगेटिव चार्ज होगा। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा ही था, तो जो पॉजिटिव यानी कि जो प्रोटॉन का चार्ज था और जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज था वो दोनों बराबर था, बस साइन में अलग था, वो बस पॉजिटिव का था, वो बस निगेटिव का था, लेकिन मैग्नीट्यूड में इक्वल था। तो इन्होंने ये बात सही कही कि जितना इसके अंदर पॉजिटिव चार्ज भरा रहेगा उतना ही निगेटिव चार्ज भरा रहेगा। ये बतिये तो ये कम से कम ठीक कहे।
उसके बाद ये कहते हैं so the atom as a whole is electrical neutral. और अगर आप पूरे एटम को देखोगे, होल एटम को देखोगे तो वो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रल रहता है। भैया अब मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया ही था कि जो एक एटम होता है पूरी तरीके से अगर आप देखोगे, पूरा एक एटम देखोगे तो पूरा न्यूट्रल होता है। कैसे न्यूट्रल होता है? क्योंकि उसमें जितना पॉजिटिव चार्ज होगा उतना ही निगेटिव चार्ज होगा, तो पॉजिटिव निगेटिव कट जाएगा, कोनो चार्ज ही नहीं रह जाएगा। तो अगर आप पूरे एक होल एटम को देखोगे तो पूरा न्यूट्रल होता है। यह भी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था। तो ये भैया ये दूसरा वाला पॉइंट एकदम सही कहते हैं, लेकिन पहला वाला पॉइंट एकदम तरीके से गलत कहते हैं। तो आप थॉम्सन मॉडल के बारे में तो जान गए होंगे, कुछ इतना ही इन्होंने बताया था। आई होप थॉम्सन मॉडल के बारे में आप समझे होंगे। अब हम समझते हैं रदरफोर्ड मॉडल के बारे में। तो अब बात करते हैं हम रदरफोर्ड मॉडल के बारे में। देखिए रदरफोर्ड एक तरीके के मनई थे जो कि एक ठो मॉडल किए थे, जिनके मॉडल को हम रदरफोर्ड मॉडल कहते हैं। इनके मॉडल को एक नाम से और जाना जाता है गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट। और ये जो एक्सपेरिमेंट किए थे, इस एक्सपेरिमेंट को एक नाम से और जाना जाता है Rutherford alpha particle scattering experiment. अब इस नाम से हम क्यों कहते हैं, इसके बारे में समझते हैं। देखिए गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट अपना किया था उसमें इन्होंने सोने का यूज़ किया था। अब ऐसा नहीं है कि अपने मेहरारू का गहना वहना उठा के ला के अपने एक्सपेरिमेंटों में यूज़ कर लिए थे। इन्होंने जो यूज़ किया था गोल्ड, वो भैया फॉइल के रूप में था, यानी कि एक परत के रूप में था, इसलिए इनके एक्सपेरिमेंट को हम गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट कहते हैं। दूसरा Rutherford alpha particle scattering experiment इसलिए कहते हैं क्योंकि इन्होंने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था उसमें अल्फा पार्टिकल का यूज़ किया था। अब आप मूड़ी खजुआने लगे होगे, यार ये अल्फा पार्टिकल क्या होता है, तो इसके बारे में भी समझेंगे डिटेल में, लेकिन सबसे पहले ये जानिए, नाम तो जाने क्यों ऐसा कहते हैं हम। अब समझते हैं हम इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें क्या क्या यूज़ किया था। तो इन्होंने यूज़ किया था भैया, एक तो यूज़ किया था अल्फा पार्टिकल एमीटर। देखिए अल्फा जो होता है उसको हम इस तरीके से डिनोट करते हैं, ए ऐसे बनाओ, ए के ऊपर नीचे सही से चोंच उठा दो, ऐसे कर दो इस तरीके से, ठीक है। तो यही होता है अल्फा। तो अल्फा पार्टिकल एमीटर यानी कि ऐसा कोई सोर्स लिया था जिससे कि अल्फा पार्टिकल निकलता था, उसी को हम अल्फा पार्टिकल एमीटर कहते हैं, क्योंकि ये अल्फा पार्टिकल को एमिट करता था, छोड़ता था। और अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, अल्फा पार्टिकल जा रहा है। और इन्होंने क्या किया था, गोल्ड फॉइल लिया था, देखो कि ऐसे गोल्ड फॉइल लिया है, ठीक है, बीचों में ऐसे रख दिया था। ये क्या है, ये भैया एक ठो स्क्रीन टाइप का था जिसको कि हम जेड एन एस स्क्रीन कहते हैं। इसको आप डिडक्टर स्क्रीन भी कह सकते हो क्योंकि ये डिडक्ट करने का काम करता था। अब क्या डिडक्ट करता था इसको आगे जानेंगे। देखो तो इनका जो एक्सपेरिमेंट था कुछ इस तरीके से दिखता था, कुछ इस तरीके से उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन यही चीज़ रियल में कुछ इस तरीके से दिखती थी, समझ गए ना। तो आप लेकिन यहीं पर समझो, अब इन्होंने एक्सपेरिमेंट में क्या किया था अब इसके बारे में समझते हैं। लेकिन सबसे पहले ये जानिए कि अल्फा पार्टिकल क्या होता है। तो देखिए आपने हीलियम का नाम सुना होगा, जिसे हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब क्या है, गैस है। वैसे हीलियम भी एक तरीके की गैस होती है। तो अल्फा पार्टिकल समझने के लिए सबसे पहले हीलियम जानो। तो हीलियम जो होता है ना भैया, हीलियम कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। उसके अंदर दो प्रोटॉन होते हैं, दो न्यूट्रॉन होते हैं और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, कुल चीज़ दो दो ही होती है, ठीक है। तो देखो ए अल्फा पार्टिकल हो, देखो ये हो गया हीलियम, देखो बीच में क्या होगा, दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन होंगे, किनारे किनारे दो इलेक्ट्रॉन होंगे। अब ये क्या है, हीलियम। अगर कभी भी हीलियम में से आप दो ठो इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो वही क्या कहलाता है, वही अल्फा पार्टिकल कहलाता है। अगर हीलियम में से ऐसे घचाक दे इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन निकाल दें तो क्या बचेगा, केवल यही बीच वाला गोल का बचेगा, काहे कि इलेक्ट्रॉन निकल ही गया है। तो अब बीच में क्या बचा है भैया, दो ठो प्रोटॉन बचा है और दो ठो न्यूट्रॉन बचा है। तो यही दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन को हम क्या कहते हैं, अल्फा पार्टिकल कहते हैं। क्या कहते हैं, अल्फा पार्टिकल कहते हैं। तो अल्फा पार्टिकल क्या होता है ये समझ गए ना। अल्फा पार्टिकल कुछ नहीं है, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन को ही हम अल्फा पार्टिकल कहते हैं। कभी भी अगर आप हीलियम में से दो इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे तो क्या बचेगा, बीच में बचेगा nucleus. Nucleus में क्या पाया जाता है, दो ठो प्रोटॉन और दो ठो न्यूट्रॉन, इसी को हम अल्फा पार्टिकल कहते हैं। अल्फा पार्टिकल समझ गए। तो जो रदरफोर्ड ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, यहाँ से क्या किया था, अल्फा पार्टिकल निकलता था। अब भैया कुछ सिस्टम यहाँ पर रखे होंगे जिससे अल्फा पार्टिकल निकलता होगा। तो यहाँ देखोगे अल्फा पार्टिकल भनभना के निकल रहा है। अब क्या होता है इनके एक्सपेरिमेंट में, आगे चलते हैं। देखिए जब अल्फा पार्टिकल भनभना के यहाँ से निकला ना, देख रहे हो भनभना गया। अब जब अल्फा पार्टिकल भनभना गया तो ये क्या किया, गोल्ड फॉइल से टकराया। तो जब अल्फा पार्टिकल गोल्ड फॉइल से टकराया ना, तो ज़्यादातर जो अल्फा पार्टिकल थे वो तो ऐसे गोल्ड फॉइल से सोझे निकल गए। अब आप सोचोगे यार मतलब छेद करके निकल गए, तो छेद करके नहीं निकले, क्योंकि ये जो अल यहाँ जो ये इन्होंने लिया था गोल्ड फॉइल, ये गोल्ड फॉइल इतनी ज़्यादा पतली थी, क्या बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा पतली थी, ठीक है। तो ये गोल्ड फॉइल बहुत ज़्यादा पतली थी, तो इसीलिए यहाँ से क्या हुआ, अल्फा पार्टिकल पार कर गया। तो आधे ज़्यादा जो अल्फा पार्टिकल था ना वो ऐसे सोझे निकल गया। देखोगे यहाँ सोझे से आधे ज़्यादा अल्फा पार्टिकल निकल गया है। उसके बाद क्या होता है, कुछ ही जो अल्फा पार्टिकल रहते हैं वो हल्का से इधर मुड़ जाते हैं, इधर कुछ इधर मुड़ जाते हैं, कुछ इधर मुड़ जाते हैं। लेकिन बहुत रेयर केस में कोनो कोनो अल्फा पार्टिकल ना ऐसे सोझे आते हैं और घचाक दे से पिछुआ मुड़ जाते हैं। यानी कि ऐसे अल्फा पार्टिकल आया, घचाक दे पिछुआ चला गया। यानी कि मान लो कोनो आदमी माने ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है और अगवा घसाक दे कोनो से मार दिया, सीधा पीछे चला गया। तो ऐसे क्या हुआ कि कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे सोझे आया, घचाक दे पिछुआ चला गया। अब यहाँ जब ये चीज़ उन्होंने देखा ना, कौन देखा, रदरफोर्ड, तो उन्होंने अपना मुड़ी उड़ी खजुआने लगे और सोचे यार ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे मुड़ जा रहा है, क्यों आधे ज़्यादा अल्फा पार्टिकल ऐसे सीधा चला जा रहा है और क्यों कुछ अल्फा पार्टिकल ऐसे सीधा पीछे मुड़ जा रहा है। अब आप सोचोगे रदरफोर्ड को पता कैसे चला होगा कि भाई ये यहाँ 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 अल्फा पार्टिकल जाकर टकरा रहा है। तो आप देखोगे रदरफोर्ड ने क्या किया था, ऐसे क्या किया था, एक ठो जेड एन एस का स्क्रीन लगाया था। ये जेड एन एस स्क्रीन जो थी ना, यही बताती थी कि भैया यहाँ इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है, सॉरी यहाँ अल्फा पार्टिकल टकरा रहा है, यहाँ टकरा रहा है, यहाँ टकरा रहा है, यहाँ टकरा रहा है, तो ये बता देता था। तो आप देखो यहाँ से अल्फा पार्टिकल आया, आधे ज़्यादा यहाँ कुछ मुड़ गया। अब यहाँ जो रदरफोर्ड जी थे उन्होंने फिर मूड़ी खजुआ और सोचा यार अगर हम देखें, देखो अब इन्होंने क्या अपना निकाल के निष्कर्ष रखा उसके बारे में बात करते हैं। तो इन्होंने कहा अगर आप एक एटम को देखोगे, एक एटम किस तरीके से होता है, तो कुछ इस तरीके से होता है। तो एक एटम कुछ इस तरीके से होता है, यहाँ पर मैंने यहाँ बना दिया, देखो दो ठो इलेक्ट्रॉन हो गया।
अब देखो ये जो गोल्ड फॉइल था, जब इससे अल्फा पार्टिकल आग टकराया होगा, कोनो न कोनो एटम वटम से टकराया ही होगा। तो रदरफोर्ड जी ने कहा मान लो यहाँ पर कोनो एटम है, तो यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से क्या हो रहा है, अल्फा पार्टिकल आ रहा है, यहाँ भनभना का अल्फा पार्टिकल आ रहा है। देखो ये अल्फा पार्टिकल आया ऐसे सोझे निकल गया, ये अल्फा पार्टिकल आया ये भी सोझे निकल गया, ये अल्फा पार्टिकल आया ये भी सोझे निकल गया, ये अल्फा पार्टिकल आया ये भी सोझे निकल गया, ये अल्फा पार्टिकल आया और रिच्ची इसी टकराया और इधर मुड़ गया, ये अल्फा पार्टिकल आया इसी से टकराया सीधा बैक चला गया, यानी कि ऐसे आया ऐसे चला गया, ये अल्फा पार्टिकल आया ऐसे टकराया इधर चला गया, ये अल्फा पार्टिकल आया ऐसे सोझे निकल गया। अब आप देखो यही चीज़ कौन बताए, रदरफोर्ड जी बताए। क्या बताए कि भैया देखो कि जो एक atom होता है, एक atom में जब अल्फा पार्टिकल ऐसे आएगा ना तो देखो सोझे निकल जा रहा है, यहाँ देखो कि अल्फा पार्टिकल आ रहा है सोझे निकल जा रहा है। अब आप सोचोगे यार इलेक्ट्रॉनों का ही नहीं टकरा रहा, तो इलेक्ट्रॉनों बहुत ज़्यादा छोटा होता है, अल्फा पार्टिकल से भी ज़्यादा छोटा होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन आप यहाँ पर नेग्लिजिबल मान लो कि है ही नहीं। तो यहाँ देखोगे अल्फा पार्टिकल ऐसे सोझे निकल गया, लेकिन कुछ अल्फा पार्टिकल जो आए जो nucleus से टकराए, देखोगे इधर मुड़ गया, और एक ठो जौन आया बिचवा में से ना ऐसे सोझे आया सोझे चला गया, एक ठो इधर से आया इधर नीचे की तरफ मुड़ गया, और ये तो ऐसे आया सोझे निकल गया। तो ये चीज़ रदरफोर्ड जी ने देखी अपने एक्सपेरिमेंट में। उसके बाद अपना निष्कर्ष निकाल के दिया कि भैया जो एक atom होता है, एक जो atom होता है उसमें जो आधे ज़्यादा जगह रहती है ना, मजे की जगह खाली रहती है। जैसे कि अगर आप देखोगे ये मान लो atom है, तो अगर आप देखोगे यही कुल जगह ही है, ये कुल जगह ही है, ये कुल क्या है, खाली है। तो ये रदरफोर्ड जी ने बहुत बढ़िया चीज़ बताई कि एक atom में आधे ज़्यादा जगह है, मजे की जगह जो रहती है वो खाली रहती है, खाली ही nucleus जगह घेरा रहता है, इलेक्ट्रॉनों उतना जगह नहीं घेरा रहता जितना nucleus जगह घेरा रहता है। तो ये रदरफोर्ड जी ने अपने एक्सपेरिमेंट में बताया कि एक atom के अंदर बहुत जगह मजे की जगह खाली होती है। और अगर आप अपनी बुक में देखोगे यही चीज़, ये चीज़ कुछ इस तरीके से बनी है। देखोगे अल्फा पार्टिकल आया है, atom से सोझे सोझे निकल गया है, कुछ ही अल्फा पार्टिकल nucleus से टकरा के इधर उधर मुड़ गया है। वही चीज़ ये मैंने यहाँ पर बनाया है। अब देखो इसी चीज़ को आपको लिखना पड़ेगा अपने पेपर में, कैसे लिखोगे रदरफोर्ड मॉडल को। तो सबसे पहले आपको एक्सपेरिमेंट लिखना पड़ेगा, क्या एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया था। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था भैया most of alpha particle passed through the foil undeflected, यानी कि ज़्यादातर जो अल्फा पार्टिकल आए वो ऐसे सोझे हैं और सोझे निकल गए, यानी कि डिफ्लेक्ट ही नहीं हुए। दूसरा, very few alpha particle were deflect by small angle, केवल कुछ ही अल्फा पार्टिकल जो थे ऐसे ऐसे हल्का हल्का डिफ्लेक्ट हुए, ठीक है। अब कैसे डिफ्लेक्ट हुए होंगे यहाँ पर आप देख लो, ठीक है। तीसरा इन्होंने रखा extremely rarely one in twelve thousand alpha particle were reverse, यानी कि बारह हजार में से कोनो एकाक, अरे यार खजुआ रहा है, यानी कि बारह हजार में से कोनो एकाक अल्फा पार्टिकल जो थे ऐसे आया, मतलब सीधा आया ऐसे सीधा निकल गया, इधर से आया ऐसे सोझे निकल गया। यानी कि जो अल्फा पार्टिकल ऐसे nucleus से बीचों बीच टकराया होगा ना, वो ऐसे सीधा आया होगा बेचारा, सीधा निकल गया पीछे। तो बारह हजार में से कोनो एकाक अल्फा पार्टिकल ये ऐसे आया और इधर निकल गया। ये चीज़ इन्होंने क्या देखा, अपने एक्सपेरिमेंट में देखा। इसको देखने के बाद अपना कुछ उन्होंने कंक्लूजन लिखा। क्या कंक्लूजन लिखा, तो लिखा भैया कि जो एक atom रहता है उसमें आधे ज़्यादा स्पेस खाली रहता है। ये चीज़ उन्होंने बताया और बहुत बढ़िया चीज़ बताई। अब देखो, अब इसको आप कैसे लिखोगे अपने पेपर में, इसके बारे में जान लेते हैं। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, ले लिए होगे। अब चलते हैं आगे। तो अब देखिए हम बात करते हैं रदरफोर्ड के कंक्लूजन के बारे में, यानी कि इन्होंने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था उसके बाद क्या-क्या निर्णय निकाला atom के बारे में। अब सबसे पहले आप बोर्ड देख के अपना कपार पकड़ लोगे, अरे बाप रे बाप कहाँ कहाँ लिख दिए हैं। तो वही चीज़ ये लिखो जो आप अपने अभी पहले पढ़े हो, तो ऐसे घबराने की कोई बात नहीं, बस वही चीज़ इंग्लिश में लिखी है। तो देखो सबसे पहला पॉइंट था जो रदरफोर्ड ने कहा कि most of space inside the atom is empty, यानी कि अधिकतर जो स्पेस है atom के अंदर वो एम्प्टी यानी कि खाली है, because most of alpha particle pass through gold foil without deflect, क्योंकि अधिकतर जो अल्फा पार्टिकल थे वो विदाउट डिफ्लेक्ट, बिना डिफ्लेक्ट हुए पास हो गए atom के अंदर से, यानी कि गोल्ड फॉइल के atom के अंदर से। तो यानी कि जो atom के अंदर ज़्यादातर स्पेस है वो खाली होता है। अब आप ही देखो ना भैया, मान लो ये atom है, ये हो गया nucleus, किनारे किनारे क्या है, इलेक्ट्रॉन डोल रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन, ठीक। अब मान लो यहाँ से अल्फा पार्टिकल गया ऐसे ऐसे, अब ये मान लो अल्फा पार्टिकल जा रहा है, तो अल्फा पार्टिकल वो देखोगे एटमों के अंदर से निकल जा रहा है ना, इससे पता चलता है कि ये सारी जो जगह है, ये वाली जगह, ये सब क्या है, खाली है। अगर मान लो ये सब जगह किसी न किसी से भरी होती, यानी पूरा atom भरतू होता <laughs> तो क्या होता, अल्फा पार्टिकल ऐसे आता इसके पार जा ही ना पाता, क्योंकि atom पूरा भरा है। लेकिन रियलिटी में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि atom के अंदर ये सारी जो जगह होती है ये सब खाली होती है, केवल ही जो nucleus होता है ये थोड़ा जगह घेरा रहता है। इसीलिए जब कोई अल्फा पार्टिकल ऐसे आता है तो atom से nucleus से डिफ्लेक्ट हो जाता है, समझ गए ना। तो nucleus ही थोड़ा जगह घेरा रहता है। और आप जानते हो ये जो nucleus रहता है वो किससे बना रहता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से, जिसमें कि न्यूट्रॉन जो रहता है वो न्यूट्रल रहता है, यानी कि उसके पास कोई चार्ज नहीं रहता, और प्रोटॉन के पास पॉजिटिव चार्ज रहता है, इसलिए आप nucleus को पॉजिटिव चार्ज भी कह सकते हो। अब दूसरा पॉइंट आता है वेरी फ्यू अल्फा पार्टिकल, यहाँ अल्फा होगा तो very few alpha particle were deflected from their path, कुछ ही अल्फा पार्टिकल जो थे वो डिफ्लेक्ट हो गए थे अपने पाथ से, indicate that positive charge of atom occupied very little space, यानी कि जो पॉजिटिव चार्ज है, ये nucleus वो जो पॉजिटिव चार्ज है वो बहुत थोड़ा सा ही जगह घेरा है, तभी कुछ ही जो अल्फा पार्टिकल है वो डिफ्लेक्ट हो पाए। ये सब आप अभी शुरुआत में पढ़े ही। A very small fraction of alpha particle were deflect by 180 degree, यानी कि कुछ ही जो अल्फा पार्टिकल थे, यानी कि मैंने आपको शुरुआत में बताया लगभग बारह हज़ार में से केवल एक अल्फा पार्टिकल एट्टी, वन एट्टी डिग्री से डिफ्लेक्ट हो जा रहा था। 180 डिग्री का मतलब ऐसे आया सोझे और सोझे ऐसे पीछे चला गया, 180 डिग्री से डिफ्लेक्ट हो गया। उसके बाद indicate that all positive charge and mass of gold atom were concentrated in a very small volume within atom. इसका मतलब ये है कि जो गोल्ड का atom है, यानी कि गोल्ड फॉइल का जो atom है, उसका जो अधिकतर मास है, जो लगभग पूरा मास है, वो कहाँ कंसंट्रेट रहता है, वो बीच में कंसंट्रेट रहता है। कहाँ पर? Nucleus में, जो कि पॉजिटिव चार्ज रहता है। वही चीज़ यहाँ पर बताया है, यानी कि एक atom का जो मास होता है वहाँ कहाँ कंसंट्रेट होता है, कहाँ पर होता है, ये nucleus के अंदर होता है। समझ में आ गया ना, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन रहता है बहुत ज़्यादा, उसका मास बहुत कम होता है, इसलिए उसको हम कभी कभार लेते ही नहीं है। Nucleus का ही पूरा मास होता है जो कि बहुत कम होता है और वो भी एकदम atom के बीच में होता है। यहाँ तक समझ में आया, यही इनका कंक्लूजन था। अब हम बात करते हैं रदरफोर्ड के ड्रॉबैक के बारे में। ड्रॉबैक्स का मतलब होता है कमी, यानी कि इनके एक्सपेरिमेंट में क्या कमी रह गई थी। देखो, जो रदरफोर्ड थे उन्होंने कहा था कि भैया जो एक atom होता है उसके अंदर बहुत सारी जो जगह होती है वो खाली होती है। ये बात इनकी पूरी सही थी, पूरा एकदम पू-, एकदम पूरी सही थी, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कहे थे क्या जो इलेक्ट्रॉन होता है इसे डोलता रहता है nucleus के चारों तरफ, बीच में क्या है nucleus और इलेक्ट्रॉन ऐसे क्या है घूम रहा है, ठीक है, ये भी आप जानते हो घूमता रहता है। लेकिन उसके बाद कई साइंटिस्ट आए और उन्होंने क्या किया, रदरफोर्ड जी से पूछा कि भैया अगर कोनो भी चीज़ किसी के चारों तरफ घूम रही है तो उसके पास कुछ ना कुछ एसेलरेशन होगा, अगर उसके पास एसेलरेशन होगा तो वो अपनी एनर्जी समय के साथ लूज करता जाएगा। तो वैसे इलेक्ट्रॉन को भी अपनी एनर्जी लूज कर देनी चाहिए क्योंकि nucleus के चारों तरफ घूम रहा है, और जब वो अपनी एनर्जी पूरी लूज कर देगा तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन वहाँ धमाक से आकर nucleus में गिर जाएगा। लेकिन ऐसा रियल में होता नहीं है। तो यही चीज़ ये पूछे कौन, यही चीज़ ये अदर साइंटिस्ट पूछे रदरफोर्ड जी से। तो रदरफोर्ड भैया मूड़ी खजुआते रह गए, वो बता ही नहीं पाए क्यों इलेक्ट्रॉन जाकर nucleus के अंदर गिरता नहीं है। तो यही इनका ड्रॉबैक था, यही चीज़ें ये नहीं बता पाए थे। तो रदरफोर्ड के बारे बाद एक और साइंटिस्ट आए जिनका नाम था बोर। ये जो बोर थे ये रदरफोर्ड के बाद आए और उन्होंने कहा रदरफोर्ड जी देखिए आप एकदम पूरा सही कह रहे हैं कि atom के अंदर जगह खाली होती है, और दूसरा चीज़ जो atom के अंदर जगह घेरे रहता है वो nucleus घेरे रहता है, और तीसरी चीज़ जो इलेक्ट्रॉन होता है वो nucleus चारों तरफ से घूमता रहता है। ये आप पूरी बात सही कह रहे हो, ठीक है, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन होता है वो nucleus के अंदर क्यों नहीं गिरता, ये चीज़ यह बोर जो रहते हैं वो उसको एक्सप्लेन कर पाते हैं, ये चीज़ रदरफोर्ड एक्सप्लेन नहीं कर पाते, इसलिए रदरफोर्ड का यह ड्रॉबैक हो जाता है। समझ गए ना, ये ड्रॉबैक वह ज़्यादा पूछता है आपसे एग्जाम में, इसलिए ध्यान से देख लीजिएगा। आप इसको इंग्लिश में भी एक बार देख लेते हैं। Any particle in a circular orbit would undergo acceleration. अगर कोई भी पार्टिकल है वो सर्कुलर ऑर्बिट में है तो उसके पास कुछ ना कुछ एसेलरेशन होगा। During acceleration charge particle would radiate energy, यहाँ पर रेडिएट होगा, क्या होगा, रेडिएट।
ठीक है, radiate. Uh, thus the revolving electron would lose energy and finally fall in to the nucleus. If this were so, atom would be highly unstable and hence matter would not exist in the form of that we know. ये सब चीज़ वही लिखी जो मैंने आपको अभी बताया था, समझ गए। यानी कि अगर कोई भी इलेक्ट-, कोई भी चीज़ है वो सर्कुलर ऑर्बिट में है तो उसके पास एसेलरेशन होगा, उसके पास एसेलरेशन होगा तो वो अपनी एनर्जी को रेडिएट कर देगा। रेडिएट का मतलब क्या होता है, निकाल देना, अपनी एनर्जी को निकाल देना। अब भैया क-, आप पिक्चर उच्चर में देखते हो कोनो हीरो वीरो रहता है, वो भी जब हीरोइन को पा जाता है तो उसके घर के चारों तरफ हमेशा चक्कर लगाते रहता है, और जब हीरोइन भाव नहीं देती ना तो वो भी चक्कर लगाते लगाते थक जाता है। तो वैसे क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन है वो भी ऐसे चक्कर लगाते लगाते थक जाएगा और फाइनली जाकर गिर जाएगा एट, अ, nucleus के अंदर। लेकिन ऐसा रियल में नहीं होता है। तो यही चीज़, अ, कौन, अ, रदरफोर्ड नहीं एक्सप्लेन कर पाए थे, इसलिए यही चीज़ इनका ड्रॉबैक कहा जाता है। तो I hope आप इनके ड्रॉबैक के बारे में और इनके एक्सपेरिमेंट के बारे में समझे होंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब समझते हैं कि किस तरीके से जो बोर थे उन्होंने इस चीज़ को एक्सप्लेन किया अच्छे से। आइए अब समझते हैं बोर एटॉमिक मॉडल को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा एग्जाम में आपसे पूछा ही जाएगा। तो देखिए भैया, बोर एक ठो मनाई थे, यानी कि एक ठो आदमी थे, साथ साथ ये साइंटिस्ट भी थे। तो इन्होंने अपना कोई मॉडल किया होगा और इनके मॉडल का नाम रख दिया गया बोर एटॉमिक मॉडल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। तो इन्होंने क्या क्या किया इसके बारे में समझते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इन्होंने बताया, electron revolve around the nucleus in various discrete orbit. इन्होंने कहा जो इलेक्ट्रॉन है वो nucleus के चारों तरफ रिवॉल्व तो करता है, लेकिन कैसे करता है, तो वो करता है भैया वेरियस डिस्क्रीट ऑर्बिट में करता है। यानी कि देखो ऑर्बिट का मतलब क्या है, जैसे कि ये देखो ये क्या है, atom है। अभी इस पे भैया अपनी नज़र मत मारना, बस ये देखो ये क्या है, ये एक ठो atom है। Atom के बीचों में क्या है, nucleus है। तो यहाँ पर आप देखोगे ये पहला गोला, ये दूसरा का गोला, ये तीसरा का गोला, ये चौथा गोला। तो ये गोले बने हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। तो ये पहला ऑर्बिट, दूसरा ऑर्बिट, तीसरा ऑर्बिट, चौथा ऑर्बिट। अब ये जो ऑर्बिट है इसी में भैया जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करता है। ऐसा नहीं है इलेक्ट्रॉन है यहाँ से रिवॉल्व करने लगेगा, यहाँ से, यहाँ से, ऐसे नहीं रिवॉल्व करेगा। इलेक्ट्रॉन भैया इसी गोलवे पर ऐसे ऐसे घूमता रहेगा, इसी गोलवे घूमेगा, समझ गए। तो इलेक्ट्रॉन भैया अपने एक ठो पाथ पे रिवॉल्व करता है और उस पाथ को हम कहते हैं ऑर्बिट। इस ऑर्बिट को हम एक नाम से और जानते हैं, सेल नाम से जानते हैं। तो इस ऑर्बिट को आप चाहे सेल कहो चाहे आप ऑर्बिट कहो, दोनों का मतलब एक है। ये कौन बताए, ये भैया बताए थे बोर फोफा। अब चलते हैं आगे, देखो और इन्होंने क्या कहा, while revolving in discrete orbit electron do not radiate energy. इसका मतलब ये है कि जब इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट पर रिवॉल्व करता रहेगा तब वो अपने एनर्जी को रेडिएट यानी कि अपने एनर्जी को नहीं निकालेगा। अब ये भैया वही बात हो गई, जैसे कि मान लो कोनो हीरो गया है, हीरोइन घर के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है और एनर्जी, एनर्जी ड्रिंक को लिख गया है, तो थकबे नहीं करेगा। वैसे सेम चीज़ यहाँ पर भी है, जब इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट पर ऐसे रिवॉल्व करेगा, ये वाला अपने ऑर्बिट पर रिवॉल्व करेगा, तब ये भैया कभी भी थकेगा नहीं, यानी कि कभी भी अपने एनर्जी को रेडिएट नहीं करेगा। इसीलिए जो इलेक्ट्रॉन है हमेशा अपने ऑर्बिट पर ही घूमता रहता है, जिसके कारण ये कभी अपनी एनर्जी को रेडिएट ही नहीं करता, इसीलिए कभी इलेक्ट्रॉन जाकर nucleus के अंदर नहीं गिरता। समझ में आ गया ना? अब चलते हैं हम आगे। देखो ये atom है, अब कुछ ये इसके बारे में समझते हैं। देखो ये atom है, बीच में क्या है, nucleus है। Nucleus में क्या पाया जाता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन पाया जाता है, ये जनबे करते होगे। अब देखो ये किनारे किनारे क्या है, ये ऑर्बिट है। इसको आप चाहे ऑर्बिट कहो चाहे सेल कहो, दोनों का मतलब एक के है। ऑर्बिट उसे कहते हैं जहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन मूव करता रहता है, इसी का आप सेल भी कह सकते हो। अब देखो जो पहला वाला ऑर्बिट यानी कि जो पहला वाला सेल रहता है उसको हम कहते हैं के सेल। अब भैया एक ठो नाम दोगे ना, अब कोनो लड़किया है उसके कोनो नाम ही नहीं दिए तो कैसे बुलाओगे, हे यहाँ यहाँ ऐसे बुलाओगे। वैसे अगर आप इसका नाम नहीं दोगे तो कैसे बताओगे कौन सी सेल है, नमुआ नहीं है इसका, इसलिए हम लोग इसका नाम रख देते हैं के सेल। अब कहो क्या कहोगे, हे वाली सेल, कब तक हे वाली हो वाली करते रहोगे, इसलिए हमने इसका नाम रख दिया के सेल। समझ गए? तो पहली वाली को हम कहते हैं के सेल, इसको आप एन वन के नाम से भी जानते हो। एन का मतलब क्या है, एन यहाँ पर जो वो सेल को रिप्रेजेंट करता है, तो पहली सेल है तो इसलिए एन वन। समझ गए? पहली सेल को हम के सेल भी कहते हैं। दूसर की वाली जो सेल है इसको हम कहते हैं एल सेल यानी कि एन टू। तीसर की वाली जो सेल है इसको हम कहते हैं एम सेल यानी कि एन थ्री। चौथी वाली जो सेल है उसको हम कहते हैं एन सेल यानी कि एन फोर। अब के एल एम एन ये आपको याद करना पड़ेगा, समझ गए? देखो एन वन, एन क्या है, वो सेल को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि के सेल है तो एन वन। यहाँ तक समझ में आया ना? और कभी कभार क्या रहता है, कोनो टीचर अपने मेहरारू झगड़ा उगड़ा करके आया रहता है, तब क्वेश्चन वो कठिन बना देता है, तब ऐसे कह देगा भैया के सेल लिख देगा और उसके बाद डायरेक्ट लिख देगा इज इक्वल टू क्या होगा, तो वहाँ लिखा रहेगा N is equal to one, N is equal to two, N is equal to three. तो अगर आपको के सेल याद है तभी तो आप बता पाओगे ना कि एन इज इक्वल टू वन. समझ गए ना? ऐसे क्वेश्चन पूछेगा। तो यहाँ तक तो आप atom के बारे में समझे होगे, सेल के बारे में समझे होगे, सेल को कौन कौन सा नाम दिया जाता है। अब देखो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है ना, इलेक्ट्रॉन जो रखे जाते हैं, मतलब जो atom के अंदर जो फिट रहते हैं, वह ऐसा नहीं है कि अपने मन से जाकर फिट हो जाते हैं। ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पर पहले ऑर्बिट में इसे दस ठो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, दूसरे की ऑर्बिट में तीन और इलेक्ट्रॉन होंगे, चौथी ऑर्बिट में बीस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। ये जो इलेक्ट्रॉन फिट रहते हैं वो एक नियम वाइज, एक मैनर में फिट रहते हैं। अब कैसे फिट रहते हैं उसके बारे में यहाँ नीचे पढ़ते हैं। देखिए बहुत आसान है, कोनो झंझट वाली बात नहीं, खाली इंग्लिशिया लिख देते हैं वो कठिन हो जाता है। देखो पहला पॉइंट अब मिलता है maximum number of electron in orbit is given formula two N square. अब देखो भैया जो इलेक्ट्रॉन फिट रहते हैं ऑर्बिटवा में वो भैया आप निकाल सकते हो टू एन स्क्वायर फार्मूला के माध्यम से। कैसे? देखो अब आपको जानना है कि भैया पहले वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे वो आप टू एन स्क्वायर से निकाल सकते हो। दूसर के वाले ऑर्बिट में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन आप डाल सकते हो वो टू एन स्क्वायर से मिलेंगे। तो ऐसे करके आप निकाल सकते हो। आइए चलिए एक ठो दो ठो निकाल के देख लेते हैं। तो देखो भैया जैसे कि हमें जानना है कि हम पहले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, यानी कि के वाले में कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, यही पहले के वाले गोला में। तो देखो भैया आपको क्या करना है, टू लिखना है, एन लिखना है, स्क्वायर लिखना है। यहाँ पर एन का मतलब क्या है, एन का मतलब भैया सेल, यानी कि कौन सी सेल का आपको निकालना है, हमें कौन सी सेल का निकालना है, के सेल का निकालना है। तो एन इज इक्वल टू क्या है, वन है, तो हम क्या करेंगे, टू इंटू वन लिख देंगे और स्क्वायर ऊपर स्क्वायर लगा दो। तो अब इसको सॉल्व कर दो, टू इंटू वन का स्क्वायर करोगे वन हो जाएगा और टू वन जो टू। तो यानी कि आप पहले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हो मैक्सिमम, तो आप केवल दो ही इलेक्ट्रॉन रख सकते हो, चाहे जौन एटम हो, समझ गए ना। अब निकालते हैं दूसरे के ऑर्बिट में आप कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हो, मैक्सिमम की बात की जा रही है। देखो टू एन स्क्वायर, तो हमें किसका निकालना है, तो हमें दूसरे के ऑर्बिट का निकालना है, यानी कि एल सेल का निकालना है। तो एल सेल का मतलब क्या है, एन इज इक्वल टू टू, तो हमें एन की जगह क्या रखना पड़ेगा, दो रखना पड़ेगा। तो टू इंटू एन की जगह रख दो टू और स्क्वायर लगा दो, फिर टू इंटू टू टू जा फोर हो जाएगा, इसको स्क्वायर कर दोगे और टू फोर जा कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। यानी कि आप दूसरे के वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रख सकते हो, आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हो। अब ऐसे आप सबका निकाल लो। हम चाहते हैं कि भैया तीसर के ऑर्बिट में कितना होगा, तीसर के ऑर्बिट में, तो यहाँ पर आप एन की जगह थ्री लिख दोगे और स्क्वायर कर दो इसका, टू इंटू थ्री का स्क्वायर कर दोगे नाइन हो जाएगा, तो टू नाइन एटीन हो जाएगा। यानी कि आप तीसर के वाले ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हो, तो मैक्सिमम आप एटीन इलेक्ट्रॉन रख सकते हो। अब बात करते हैं चौथे वाले में कितना रख सकते हो, तो चौथे वाले में रखने के लिए यही बस तीन की जगह चार लगा दो, तो चार का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ फोर फोर जो सिक्सटीन हो जाएगा और टू सिक्स सिक्सटीन जो कितना होता है, बत्तीस होता है। तो इस तरीके से आप चौथे वाले सेल में निकाल सकते हो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पहले वाले में दो रख सकते हो, दूसरे के वाले में आठ रख सकते हो, तीसरे के वाले में अट्ठारह रखते हो, अट्ठारह रख सकते हो, चौथे वाले में बत्तीस रख सकते हो। अब बात करते हैं भैया दूसरे के पॉइंट के बारे में। Maximum number of electron that can accommodate in the outermost orbit is eight. इसका मतलब ये है कि चाहे भले ही कोई भी ऑर्बिट है उसकी कैपेसिटी भले ही चाहे जितनी है, लेकिन हम जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है उसमें केवल मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हम आठ ही रख सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि देखो ये जो एटम है इसकी सबसे बाहरी वाली ऑर्बिट कौन सी है, चौथी है। तो चौथी ऑर्बिट में कितने आप इलेक्ट्रॉन डाल सकते हो, बत्तीस ठो। लेकिन आप देखोगे ये जो चौथा वाला है ये क्या है, ये भैया आउटर मोस्ट है, यानी कि सबसे बाहरी वाला है। इसीलिए जो सबसे बाहरी वाला रहता है उसमें हम केवल आठ ही इलेक्ट्रॉन डाल सकते हैं मैक्सिमम, भले ही उसकी कैपेसिटी बत्तीस इलेक्ट्रॉन की है। समझ गए ना, यानी कि जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट रहेगा उसकी कैपेसिटी भले पचास इलेक्ट्रॉन की हो, भले सौ इलेक्ट्रॉन की हो, लेकिन हम उसमें केवल आठ ही इलेक्ट्रॉन डाल सकते हैं। उसके बाद देखो even though it has more capacity, चाहे उसके पास ज़्यादा कैपेसिटी भले क्यों ना हो इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन लेने की, लेकिन फिर भी आप उसमें आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हो।
उसके बाद this is called octet rule, और इसी रूल को हम ऑक्टेट रूल कहते हैं। देखो ऑक्टेट का मतलब क्या है, ऑक्ट मतलब आठ, कोई यानी कि जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट रहता है उसमें आप आठ इलेक्ट्रॉन रख सकते हो, इसीलिए उसको आप ऑक्टेट रूल कहते हो। ये एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है और लड़कियों ने वहाँ कन्फ्यूजिया आ जाते हैं, इसलिए देख लेना ध्यान से। तीसरा का पॉइंट क्या कहता है, electron are not accommodate in a given shell unless that inner shell are filled, that is the shell are filled in a step wise manner. इसका मतलब ये है कि जब इलेक्ट्रॉन भरा जाता है एटम के अंदर तो वो एक स्टेप वाइज मैनर में भरा जाता है। इसका मतलब ये है कि यानी कि सबसे पहले यहाँ पर आप दो इलेक्ट्रॉन भरोगे, ठीक, फिर उसके बाद आप दूसर के वाले में आठ इलेक्ट्रॉन भरोगे, फिर उसके बाद आप तीसर के वाले में जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना भरोगे। देखो यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से देखते हैं, जैसे कि मान लो आपको दे दिया भैया चौदह इलेक्ट्रॉन दे दिया है, क्या दिया है, चौदह इलेक्ट्रॉन दे दिया गया है। अब इसको कह रहे हैं कौन एक एटम में भरो, तो हम कैसे भरोगे, तो यहाँ पर मान लो एक ठो न्यूक्लियस बना दिए, इसे चारों तरफ इसके ऑर्बिट यानी सेल बना दिए। अब इसमें हमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन भरना है। कैसे भरोगे, सबसे पहले वाले में आप कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हो, दो ठो, तो यहाँ हमने दो ठो भर दिया। तीसर के दूसर के वाले में कितना भर सकते हो, आठ भर सकते हो। तो लो भैया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ इलेक्ट्रॉन भर दिए हमने यहाँ पर भी, ठीक है। अब कितना बचा है, देखो एक दो इलेक्ट्रॉन हो गया और आठ कितने हो गए, दस हो गए, टोटल दस इलेक्ट्रॉन हो गए। अभी बचे हैं चार इलेक्ट्रॉन, तो चार इलेक्ट्रॉन आप यहाँ भर दो, एक दो तीन चार, लेकिन ऐसे नहीं भरोगे, थोड़ा डिस्टेंस देकर भरना, एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ पर। तो इस तरीके से आप एटम में इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। तो समझ में आया ना क्या होता है, यानी कि जब आप इलेक्ट्रॉन भरोगे किसी एटम के अंदर तो एक मैनर में भरोगे। सबसे पहले दूसरे के पहले वाले में दो इलेक्ट्रॉन भरोगे, दूसरे के वाले में आठ इलेक्ट्रॉन भरोगे और तीसरे के वाले में चार इलेक्ट्रॉन भरोगे। आप जैसे ही आप इसके अंदर इलेक्ट्रॉन भर लोगे तो आपको एक ठो चीज़ भी लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा, तो भैया हम पहले वाले में कितने इलेक्ट्रॉन भरे हैं, यानी कि K is equal to two electron हो जाएगा। देखो पहले वाले सेल को हम क्या कहते हैं, पहले वाले सेल को हम कहते हैं के सेल। तो के में कितने इलेक्ट्रॉन भरे हमने, दो ठो भरे हैं। दूसर के वाले क्या कहते हैं हम, एल सेल कहते हैं। तो एल वाले में कितना भरा है, आठ इलेक्ट्रॉन भरा है। और तीसरका वाला कौन सा है, के एल फिर एम आता है, तो एम सेल हो गया। एम वाले में कितना इलेक्ट्रॉन भरा है, एक दो तीन चार भरा है, तो चार इलेक्ट्रॉन हो गया। तो ये क्या है, इस तरीके से आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा और इसी को हम कहते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसको कहा जाता है, समझ गए ना। तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा किस तरीके से हम इलेक्ट्रॉन को भरते हैं एक एटम के अंदर और किस तरीके से एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन रहता है। आई होप आप समझे होंगे बोर एटॉमिक मॉडल के बारे में। अब हम बात करते हैं क्या होता है भैया neutrons. जैसा कि आप जानते होंगे एक एटम के बीच में जो न्यूक्लियस पाया जाता है उस न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और neutrons होते हैं। तो ये जो neutrons होता है उसी neutrons की हम बात करने वाले हैं। हालांकि आप इसके बारे में जानते हो, लेकिन इसकी खोज वोज किसने किया था इसके बारे में समझ लेते हैं। तो इसकी खोज की गई थी भैया उन्नीस में जेम्स चैडविक द्वारा। और जब इन्होंने खोज किया था, देखिए सेंटेंस में क्या लिखा है, in 1932 discover another sub atomic particle, यानी कि 1932 में जेम्स चैडविक द्वारा एक सब एटॉमिक पार्टिकल डिस्कवर किया गया था जिसका नाम था neutrons. आगे चलते हैं, सब एटॉमिक पार्टिकल्स वही इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन को ही हम सब एटॉमिक पार्टिकल कहते हैं। विच हैड नो चार्ज, और जैसा कि आप जानते हो neutrons के ऊपर कोनो चार्ज नहीं रहता, and mass nearly equal to that of a proton, और इसका जो मास होता है वो इक्वल होता है किसके बराबर, लगभग प्रोटॉन के बराबर, यानी कि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का मास लगभग बराबर होता है। It was eventually named a neutron, फिर इसका नाम क्या रखा गया, न्यूट्रॉन रखा गया, क्योंकि इसके पास कोई चार्ज नहीं है तो ये न्यूट्रल है, इसलिए इसका नाम neutrons रख दिया गया। Neutrons are present in the nucleus, जो न्यूट्रॉन रहता है वो कहाँ प्रेजेंट रहता है, nucleus में, ऑफ ऑल atom, सभी atom में, ये तो आप जानते ही होंगे, एक्सेप्ट हाइड्रोजन। केवल आप हाइड्रोजन को छोड़ दो ना, तो जो भगवती धरा हाइड्रोजनवा होता है उसके अंदर neutrons होबे नहीं करता। सोचो यही एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस, आ, किसके अंदर, किस atom के अंदर भैया neutrons नहीं होता, तो वो हाइड्रोजन atom के अंदर neutrons नहीं होता। अगला पॉइंट आता है, in generally the neutrons is represented by small n, छोटे एन से neutrons को रिप्रेजेंट किया जाता है। The mass of an atom is therefore given by sum of the masses of the proton and neutron present in the nucleus. इसका मतलब ये है कि एक atom का जो मास होता है वो भैया प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास को कैलकुलेट करके बताया जाता है। अब आप सोचोगे इलेक्ट्रॉन को क्यों नहीं लिए, तो इलेक्ट्रॉन मैंने बताया कि बहुत ज़्यादा छोटा होता है, इन सबसे बहुत ज़्यादा छोटा होता है, इसलिए उसका मास नहीं लिया जाता। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो मास होता है ना, वही माना जाता है कि एक atom का मास है, उसी को कैलकुलेट करके। आप समझते हैं अगले टॉपिक को। अब हम समझते हैं क्या होता है भैया वैलेंसी, वैलेंसी कैसे निकाला जाता है। ये वैलेंसी भैया इस चैप्टर की जान है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आना 101% तय है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। देखिए वैलेंसी क्या होती है, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। The electron present in the outermost shell of an atom are known as the valence electron. इसका मतलब ये है कि भैया कोई भी atom है, ये मान लेते हैं एक atom है, उस atom के जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं उसी को हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन समझ में आया? अब बहुत से लोग मूड़ी खजुआएंगे, सोचेंगे तब वैलेंसी क्या होती है, इसको कैसे निकाला जाता है। अब इसके बारे में समझते हैं। देखिए इसके लिए आपको दो तीन ठो रूल याद रहने चाहिए जो कि आप पढ़ चुके हो। जैसा कि आप जानते हो जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट रहती है उसमें हमेशा आठ इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए, तभी वो atom स्टेबल रहता है। ठीक है, अगर आठ इलेक्ट्रॉन है तो वो atom स्टेबल है, लेकिन इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में देखोगे आठ इलेक्ट्रॉन नहीं, केवल एक इलेक्ट्रॉन है, यानी कि स्टेबल नहीं है। तो इसको स्टेबल करने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन लाकर डालना पड़ेगा सात ठो, तब आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। या फिर अगर हम इस इलेक्ट्रॉन को निकाल दें तब क्या होगा, ये जो ऑर्बिट है ये हट जाएगी, तब ये वाली ऑर्बिट बचेगी। तो इस ऑर्बिट में क्या है भैया, आठ इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है। तो वैलेंसी क्या होती है, किसी atom को स्टेबल करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन लाकर डालना पड़ रहा है या फिर कितना इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ रहा है, वो जितना इलेक्ट्रॉन लाकर डालना पड़ रहा है या फिर जितना इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ रहा है उतना ही क्या कहलाता है, उसकी वैलेंसी कहलाती है। अब आपके मुड़वों को ऊपर से निकल गया होगा, ध्यान से समझिए। दो ठे एग्जाम्पल है यहाँ पर, जैसे एक ठो है एन ए, एन ए मतलब होता है सोडियम, इसका भैया होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं ग्यारह इलेक्ट्रॉन।
अब ग्यारह इलेक्ट्रॉन कैसे भरोगे? देखो पहले वाले में दो इलेक्ट्रॉन भर दिए और दूसरे वाले में कितने भर दिए हमने, आठ इलेक्ट्रॉन भर दिए, तो आठ दो दस बचा एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन हमने क्या कर दिया, लास्ट वाले ऑर्बिट में भर दिया। अब देखो लास्ट वाले ऑर्बिट में मैंने बताया आठ इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए, तो आठ इलेक्ट्रॉन है नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दो तरीके हमारे पास आठ इलेक्ट्रॉन करने का। यहाँ एक तरीका है कि हम क्या करें, सात इलेक्ट्रॉन कहूँ से ला ऐसे ऐसे भर दें, सात इलेक्ट्रॉन भर देंगे तो इसमें आठ इलेक्ट्रॉन लास्ट वाले में हो जाएंगे, तो एन स्टेबल हो जाएगा। लेकिन दूसरा काम एक और कर सकते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन को घचाक दे यहाँ से अगर हम निकाल देंगे तो क्या होगा, ये वाला जो ऑर्बिट है ये वाला ऑर्बिट वह खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन वह निकल गया। जब इलेक्ट्रॉन ही नहीं रहेगा तो ऑर्बिट क्या करेगा रहकर, तो ये ऑर्बिट हट गया, बचेगा ये वाला ऑर्बिट। और जब ये वाला ऑर्बिट है तो इसमें आठ इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है, तब क्या होगा, तब भैया देखो कि ये सोडियम यानी एन ए क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि तब इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट ये हो जाएगा और आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद हैं, तो इसलिए क्या हो जाएगा, तब ये स्टेबल हो जाएगा। स्टेबल कैसे हुआ, एक इलेक्ट्रॉन निकाल के हुआ। तो हमने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर निकाला ना, तो इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो वन क्या हो जाएगी, सोडियम की वैलेंसी हो जाएगी। वैलेंसी कैसे निकाला जा, जाता है समझे, कितने इलेक्ट्रॉन को निकालना पड़ रहा है या फिर कितने इलेक्ट्रॉन को लाकर डालना पड़ रहा है उस एटम को स्टेबल करने के लिए, तो वही उतना क्या कहलाता है, वैलेंसी कहलाता है उसका। तो Na की वैलेंसी निकालना समझ गए। समझते हैं क्लोरीन Cl, इसमें भैया पाए जाते हैं टोटल सत्रह इलेक्ट्रॉन। सत्रह इलेक्ट्रॉन को भर दो यहाँ पर, देखो बीच में न्यूक्लियस हो गया, दो इलेक्ट्रॉन पहले वाले ऑर्बिट में, फिर आठ इलेक्ट्रॉन, तो आठ दो दस, अब बचे सात इलेक्ट्रॉन, सात को इसमें भर दो। लेकिन मैंने बताया आठ इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए इसमें, लेकिन है सात इलेक्ट्रॉन। अब क्या करोगे, यहाँ पर भी आपके पास दो तरीके हैं। एक तरीका है कि भैया सात इलेक्ट्रॉन को निकाल दो, सात इलेक्ट्रॉन को निकाल दोगे ये ऑर्बिट वह निकल जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो बचेगी ये वाला ऑर्बिट, इसमें आठ इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद हैं। तो आप यहाँ पर देखो, जब आठ इलेक्ट्रॉन इसमें पहले से मौजूद है तब ये स्टेबल हो जाएगा। लेकिन आप यहाँ पर अपना मूड़ी खजुआओ और फेफड़े सोचो कि अगर भैया मैं सात इलेक्ट्रॉन निकालूंगा, भैया उसमें मुझे ज़्यादा मेहनत लगेगी कि मैं कहूँ से एक इलेक्ट्रॉन है इस लाख घचाक दे मंगा लूँ। अगर एक इलेक्ट्रॉन में मंगा लूँगा तो मुझे कम मेहनत लगेगी। ऐसे आप सोच सकते हो कि आपके घर में सात ईंटें रखे हैं और सात ईंटों को एक एक करके बाहर ले जाकर रखना है, उसमें आपको ज़्यादा मेहनत लगेगी कि घर दुअरवा आपके एक ठो ईंटा रखा है उसको ला घर में रख लो, उसमें ज़्यादा मेहनत लगेगी। तो ज़्यादा मेहनत आपको सात इलेक्ट्रॉन निकालने में लगेगी, सात ईंटा निकालने में लगेगी। और वैलेंसी में हम ये करते हैं कि किसमें कम मेहनत लगेगी उसी को हम लेंगे। तो हमें कम मेहनत किसमें लग रही है, एक ईंटा को लाने में, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन को लाने में। तो एक इलेक्ट्रॉन को घचाक दिला के यहाँ मंगा लेंगे और ये आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो गए। अब देखो तो आठ इलेक्ट्रॉन जब कंप्लीट हो गए तो ये क्या हो गया, ये भैया स्टेबल हो जाएगा। तो जिसमें कम मेहनत लगेगी हम वही हमेशा अप्लाई करेंगे। तो कम मेहनत किसमें लगी, एक इलेक्ट्रॉन को लाने में। यहाँ पर देखोगे, इस वाले केस में देखोगे, इसमें भैया सात इलेक्ट्रॉन की कमी है। अब सात इलेक्ट्रॉन लाओगे उसमें ज़्यादा मेहनत लगेगी, कम मेहनत किसमें लगेगी, घचाक दे एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो उसमें कम मेहनत लगेगी।
इसमें क्या होगा, घचाक दे के इलेक्ट्रॉन मंगा लो, उसमें कम मेहनत लगेगी, तो इसकी भी वैलेंसी वन हो जाएगी। तो समझिए वैलेंसी कैसे निकाली जाती है। अब देखो यहाँ पर आप देखोगे जो एन ए रहता है ना, एन ए आर हमेशा छरफराता रहेगा, भैया हमरे लगे एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा, मैं क्या करूँ। तो क्या करेगा एन ए, क्या करेगा, क्लोरीन को बुलाएगा कि हे क्लोरीन इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, यार बताओ यार मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, मैं क्या करूं। ऐसे कौन कहेगा, एन ए कहेगा। तो कहेगा फिर क्लोरीन कहेगा अरे यार मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, यार मैं भी छरफरा रहा था, एक काम करो तुम मुझे अपना इलेक्ट्रॉन दे दो, तुम भी स्टेबल हो जाओगे, मेरे पे भी लास्ट वाले ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मैं भी स्टेबल हो जाऊंगा। तो भैया इलेक्ट्रॉनों कहा ये राजू तुम्हारे बड़ा दिमाग है, तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन दे देगा इसको, ये भी स्टेबल और ये भी स्टेबल। अब क्या करेगा, जब भैया दोनों मिला इलेक्ट्रॉन दे दिए तो ये दोनों मिला क्या करेंगे, जुड़ जाएंगे आपस में। और जब इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है दो एटम के बीच में ना, तब उसको हम कहते हैं कंपाउंड। तो कंपाउंड कैसे बनता है समझ में आए, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके। तो जब Na और Cl मिल जाते हैं तो बन जाता है NaCl, और इसी NaCl को हम कहते हैं साल्ट यानी कि नमक। यही जो आपके घर में सब्जी बनता है यही नमकवा डाला जाता है, और जो मुर्गा उर्गा में आप नमकवा छिड़क के खाते हो यही नमकवा रहता है। तो नमक बनता कैसे समझ में आया, देखो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके, यानी कि वही इलेक्ट्रॉन आप खा लेते हो, वही न्यूक्लियस आप खा लेते हो। <laughs> समझ में आ गया ना। तो इस तरीके से भैया वैलेंसी निकाली जाती है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। मान लो यहाँ पर हमारे पास एक तो nucleus है और बीच किनारे किनारे ऑर्बिट है, और अब हमारे पास क्या है, ये देखो भैया इलेक्ट्रॉन भर दिया है, ठीक है, दूसरे वाले ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। अब देखो मान लो इस वाले ऑर्बिट में केवल एक दो तीन चार पाँच इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, लास्ट वाले ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन रहने चाहिए लेकिन पाँच इलेक्ट्रॉन है। अब क्या होगा, अब इसको क्या करना पड़ेगा भैया, देखो लास्ट वाले ऑर्बिट में आठ होने चाहिए, पाँच है। अब आप देखो इसमें कम मेहनत किसमें लगेगी, पांच इलेक्ट्रॉन अगर ये निकाल दे तो ये वाला ऑर्बिट हट जाएगा, ये वाला ऑर्बिट हट गया तो इसके में पूरा पाँच आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है, स्टेबल हो जाएगा। लेकिन आप एक चीज़ और ध्यान दो, अगर ये तीन इलेक्ट्रॉन कहूँ से मंगा ले, तीन इलेक्ट्रॉन अगर मंगा लेगा तो क्या होगा, इसमें आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाएंगे। अब आप खुद दिमाग लगाओ, ज़्यादा मेहनत किसमें लगेगी, पांच इलेक्ट्रॉन को निकालने में कि तीन इलेक्ट्रॉन को लाने में? ज़्यादा मेहनत लगेगी पांच ईटा को बाहर निकालने में, यानी कि पांच इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में। कम मेहनत किसमें लगेगी, तीन इलेक्ट्रॉन को लाने में। तो तीन इलेक्ट्रॉन को ये मंगा लेगा, तीन इलेक्ट्रॉन को मंगा लेगा, उसमें कम मेहनत लगेगी, तो तीन इसकी क्या हो जाएगी, वैलेंसी हो जाएगी इस एटम, इस एटम की, कोई भी एटम होगा तो उसकी ये वैलेंसी हो जाएगी तीन। अब ये चीज़ ये आपके बुका में एकदम डिटेल में दिया गया है, एकदम पूरा चार्ट बनाकर, खाए वाला चार्ट नहीं, वो जो पेपर बनता है उसको समझते हैं। अब तो आ गए हैं अपने बुक की तरफ, और आप अपने बुक में देखोगे कुछ इस तरीके से आपको बना हुआ दिखेगा, पूरा एक चार्ट बना हुआ दिखेगा और किनारे किनारे आपको नेम ऑफ एलिमेंट दिखेंगे और एकदम किनारवा आपको दिखेगा उसकी वैलेंसी लिखी है। तो ये वैलेंसी कैसे निकाली जाती है इसी के बारे में सीखेंगे एकदम डिटेल में, एकदम खखोर खखोर के सीखने वाले हैं।
देखिए भैया, किनारे किनारे आपको नेम ऑफ एलिमेंट लिखा है, फिर उसके बाद सिंबल दिया गया है, ऐसे ही आपको कई चीज़ें दी गई हैं, मतलब उसके अंदर कितने प्रोटॉन कितने न्यूट्रॉन पाए जाते हैं वो सब आपको यहाँ पर लाइन लाइन वाइज दिया गया है। हमें किससे मतलब है, नेम ऑफ एलिमेंट्स और उसकी वैलेंसी, यानी कि कोई एलिमेंट है उसकी वैलेंसी हम कैसे निकालेंगे यही सीखना है। तो आइए चलिए सीखते हैं। देखो जैसे भैया दिया गया हमें हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन की वैलेंसी दी गई है वन। अब ये निकली कैसे, तो इसको समझिए। देखो यहाँ पर चार्ट है, एक पेपर है, इस पर हम हाइड्रोजन एटम बनाते हैं। ये हो गया न्यूक्लियस, और आप देखोगे ऐसे किनारे किनारे एक ठो ऑर्बिट हो गई। एक ऑर्बिट इसलिए बना है क्योंकि हाइड्रोजन में केवल एक ही पाया जाता है, क्या, इलेक्ट्रॉन। देखो नेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वन पाया जाता है, तो एक इलेक्ट्रॉन पाया जाता है तो भैया एक के ऑर्बिट में रहेगा। लेकिन अब आप जानते हो जो पहला ऑर्बिट रहता है उसमें हम केवल दो इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। कितने? केवल दो इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। तो एक इलेक्ट्रॉन है तो एक इलेक्ट्रॉन हम कहीं से मंगा लेंगे और उसके बाद यहाँ पर लाके वो उस इलेक्ट्रॉन को रख देंगे। मान लीजिए इलेक्ट्रॉन रख दिए, तो हमने कितना इलेक्ट्रॉन मंगाया, एक इलेक्ट्रॉन मंगाया, तो वन क्या हो जाएगी इसकी, वन हो जाएगी वैलेंसी हाइड्रोजन की। तो समझिए कैसे वैलेंसी निकली, कितने इलेक्ट्रॉन ला रहे हो या फिर कितने इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो, वही चीज़ ये वैलेंसी कहलाती है। एकदम सिंपल सी बात है। देखो और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हम मान लेते हैं हीलियम ले लिए। देखो हीलियम में आप देखोगे इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं टू। अब ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो भैया आपको याद रहने चाहिए, जी धीरे धीरे जैसे पढ़ोगे ना वो, वो याद होता चला जाएगा। तो आप देखोगे हीलियम है, हीलियम इसका एक एटम बनाते हैं, ये देखो न्यूक्लियस हो गया, एक ऑर्बिट। अब इसमें दो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन भर दो, एक दो। अब आप जानते हो कि पहले ऑर्बिट हम केवल दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, तो जब पहले ऑर्बिट में हम दो इलेक्ट्रॉन केवल भर सकते हैं तो और तो भर नहीं पाओगे, तो इसकी जो वैलेंसी हो जाएगी वो जीरो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि भैया देखो पहले ऑर्बिट में आप दो ही इलेक्ट्रॉन भर सकते हो और दो इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं, तो हमें ना इलेक्ट्रॉन मंगाने की ज़रूरत है ना तो निकालने की ज़रूरत है, तो हमारी जो वैलेंसी हो जाएगी वो हो जाएगी जीरो। तो अगर आप हीलियम की वैलेंसी देखोगे या देखो जीरो है, समझ गए ना। इस तरीके से वैलेंसी निकालती निकाली जाती। और देख लेते हैं, अब ले लेते हैं जैसे कार्बन। तो कार्बन में अगर आप देखोगे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने पाए जाते हैं, तो पाए जाते हैं वो छः। अब देखो यहाँ पर हम बना लेते हैं एक ठो न्यूक्लियस और किनारे किनारे ऑर्बिट। तो पहले वाले में हम दो इलेक्ट्रॉन डाल देते हैं, ये कार्बन का है, ठीक है। और दूसरी ऑर्बिट फिर बना लेंगे क्योंकि इसमें छः इलेक्ट्रॉन रहते हैं, पहले इलेक्ट पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, अब बचे चार इलेक्ट्रॉन, अब एक दो तीन चार, चार इलेक्ट्रॉन डाल दिए। अब आप जानते हो कि जो भैया दूसरी ऑर्बिट रहती है उसमें आप केवल आठ इलेक्ट्रॉन डाल सकते हो, यानी कि आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन डाल सकते हो। तो इसमें आप आठ इलेक्ट्रॉन डालोगे तो आप खुद दिमाग लगाओ, इसमें चार इलेक्ट्रॉन पहले से हैं, या तो आप चार इलेक्ट्रॉन मंगाओ या तो आप चार इलेक्ट्रॉन निकाल दो, तो दोनों में कंडीशन सेम ही रहेगी। तो देखो भैया अगर आप चार इलेक्ट्रॉन मंगाओगे तब भी आपकी जो वैलेंसी आएगी वो चार आएगी, और चार इलेक्ट्रॉन निकालोगे तब भी आपकी वैलेंसी चार ही आएगी, क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन मंगा रहे हो, कितने मंगाए, चार मंगाए तो चार वैलेंसी, और चार इलेक्ट्रॉन अगर निकालोगे तब भी चार वैलेंसी रहेगी। तो समझ रहे हो ना कितने इलेक्ट्रॉन हमें बना मंगाने पड़ रहे हैं या फिर कितने इलेक्ट्रॉन निकालने पड़ रहे हैं। तो जितने इलेक्ट्रॉन आएंगे या फिर जाएंगे वही उसकी वैलेंसी कहलाती है। अब हम समझते हैं क्या होता है एटॉमिक नंबर और क्या होता है मास नंबर। तो एटॉमिक नंबर हम उसे कहते हैं नंबर ऑफ प्रोटॉन, यानी कि एक एटम के अंदर जितने प्रोटॉन हैं वही उसका एटॉमिक नंबर कहलाता है। दूसरा Mass number, number of proton and neutron, यानी कि एक एटम के अंदर जितने प्रोटॉन हैं और जितने न्यूट्रॉन हैं दोनों का सम कर दो, वही उसका मास नंबर कहलाता है। यहाँ तक समझ में आया। अब बात करते हैं कि एटॉमिक नंबर और मास नंबर को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। तो देखो यहाँ पर जो एक्स लिखा है, तो ये जो एक्स है इसका मतलब होता है कौन सा वहाँ पर एटम है। जैसे मान लो ऑक्सीजन है तो एक्स की जगह हम ओ लिखेंगे, मान लो कार्बन है तो एक्स की जगह सी लिखेंगे। तो जो नेम ऑफ एटम लिखा जाता है या फिर नेम ऑफ एलिमेंट यहाँ पर लिखा जाता है, समझ गए, एक्स की जगह। और ऊपर जो ए है, ए की जगह हम लिखते हैं मास नंबर, और जेड है उसके जगह हम लिखते हैं एटॉमिक नंबर। यानी कि एटॉमिक नंबर को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, मास नंबर को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसका एक एग्जांपल देख लो, जैसे कि एग्जांपल है यहाँ पर ऑक्सीजन का। देखो एक्स की जगह हमने क्या लिख दिया, ओ लिख दिया, क्योंकि हम ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास, एटॉमिक नंबर और मास नंबर रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं। देखो ऑक्सीजन है यहाँ पर, तो एक्स की जगह हमने क्या लिखा है, ओ लिखा है। और जो ऑक्सीजन होता है उसका जो मास नंबर होता है वो होता है सोलह, और जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है आठ। तो देखो यहाँ पर एटॉमिक नंबर कहाँ लिखा जाता है, नीचे लिखा जाता है, तो इसलिए हमने एटॉमिक नंबर को नीचे लिखा है। मास नंबर को ऊपर लिखा जाता है, यानी कि ए को ऊपर लिखा जाता है। यहाँ पर मास नंबर ऑक्सीजन का होता है सोलह, तो इसलिए इसको ऊपर लिखे हैं। अब हम बात करते हैं क्या होता है आइसोटोप्स। देखो भैया ये जान लेना कि किस तरीके से लिखा जाता है, क्वेश्चनों में एक नंबर में पूछ लिया जाता है। तो आइसोटोप हम उसे कहते हैं जिसका एटॉमिक नंबर सेम हो बट डिफरेंट मास नंबर हो। इसका एग्जाम्पल है जैसे भैया हाइड्रोजन हो गया। हाइड्रोजन में अगर आप देखोगे तो हाइड्रोजन के होते हैं तीन आइसोटोप्स, जैसे कि एक हो गया प्रोटियम, दूसरा हो गया ड्यूटेरियम, तीसरा हो गया ट्रिटियम। इसका मतलब यह है, यहाँ पर ध्यान से समझो एक बार, आइसोटोप्स हम उसे कहते हैं जिसका एटॉमिक नंबर सेम हो लेकिन मास नंबर डिफरेंट हो। तो देखोगे जो हाइड्रोजन है ना, उसका जो आइसोटोप होता है वो ये तीन होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम। अब सोचो कब हो यार हम एक सुने नहीं है। तो देखो जो हाइड्रोजन होता है वो इन तीन रूपों में पाया जाता है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम। इन तीनों को आप हाइड्रोजन भी कह सकते हो। ये हाइड्रोजन ही है, बस ये अलग अलग फॉर्म है किसके, हाइड्रोजन के। देखो अब प्रोटियम को देखोगे तो प्रोटियम के ऊपर एच, नीचे भी एच, यानी कि इसका एटॉमिक नंबर भी वन है, मास नंबर भी वन है। लेकिन ड्यूटेरियम का देखोगे तो इसका एटॉमिक नंबर तो वन है लेकिन मास नंबर अलग है, टू है। और देखोगे ट्रिटियम का तो इसमें देखोगे तो एटॉमिक नंबर वन है लेकिन मास नंबर तीन है। अगर इन तीनों को देखोगे तो तीनों का मास नंबर डिफरेंट है लेकिन एटॉमिक नंबर सेम है। तो देखो जिसका एटॉमिक नंबर सेम होता है, देखो इन तीनों का क्या है, नीचे वाला सेम है। तो ये तीनों क्या है, एक तीन, ये तीनों क्या है, एक दूसरे का आइसोटोप है। तो ये तीनों क्या है, हाइड्रोजन के ही फॉर्म है, लेकिन ये तीनों एक दूसरे के आइसोटोप्स भी हैं। समझ गए। तो हाइड्रोजन के कहा जाता है कि तीन आइसोटोप्स होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, क्योंकि इन दोनों का एटॉमिक नंबर सेम होता है लेकिन मास नंबर देखोगे अलग अलग होता है, एक का वन, एक का टू, एक का थ्री। समझ गए, इसी को हम आइसोटोप्स कहते हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कार्बन। कार्बन जो रहता है इसके दो आइसोटोप्स पाए जाते हैं, जैसे एक होता है कार्बन ट्वेल्व, एक होता है कार्बन फोर्टीन। देखोगे कार्बन के नीचे एटॉमिक नंबर छः छः दोनों सेम है, लेकिन ऊपरा देखोगे बारह, एक में चौदह। हालांकि ये दोनों क्या है, दोनों कार्बन ही हैं, लेकिन ये दो रूप में पाए जाते हैं, एक कार्बन ट्वेल्व रूप में पाया जाता है, एक कार्बन फोर्टीन रूप में पाया जाता है। तो जैसे आप जब बड़े होगे, जब साइंटिस्ट वाइंटिस्ट बन जाओगे ना, तब जब आप कार्बन पे रिसर्च करोगे तब आप देखोगे भैया मैंने कार्बन ट्वेल्व लिया है कि कार्बन फोर्टीन लिया है, तब आप और डिटेल में स्टडी जब की जाती है तब ये सब देखा जाता है। अभी तो हम नॉर्मली बोल देते हैं भैया कार्बन निकल रहा है, तो कार्बन ट्वेल्व निकल रहा है कि कार्बन फोर्टीन निकल रहा है, ये आगे चल के जब आप साइंटिस्ट बनोगे तब देखोगे। जैसे कौन पाद उद के कार्बन ओर्बन निकालता है तो पता नहीं कार्बन ट्वेल्व निकालता है कार्बन फोर्टीन निकालता है, जब उस पाद को आप रिसर्च करोगे तब पता चलेगा, समझ रहे हो ना। अब देखो आता है क्लोरीन। क्लोरीन के भी दो आइसोटोप्स होते हैं, एक होता है क्लोरीन थर्टी फाइव, एक होता है क्लोरीन थर्टी सेवन। देखो नीचे सत्रह सत्रह एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन एटॉमिक जो, जो मास नंबर है वो अलग अलग है। हालांकि दोनों क्लोरीने हैं लेकिन अलग अलग फॉर्म है क्लोरीन के। तो आई होप आपको आइसोटोप तो समझ में आया होगा। अब देखो आइसोटोप्स के ऊपर कभी कभार न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है, अब उसको समझ लेते हैं कैसे उसको करेंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह कहता है chlorine occur in nature in two isotopes form. जो भैया हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा ही था कि जो क्लोरीन होता है वो नेचर में दो आइसोटोप होता है उसका, वही चीज़ यहाँ पर लिखा है with mass thirty five U and thirty seven U. एक का मास होता है थर्टी फाइव यू और दूसरे वाले का मास होता है थर्टी सेवन यू. अब आप बहुत से लोग यहाँ पर देख के मूड़ी खजुआने लगे होंगे, यहाँ पर यू क्यों लिखा है, तो ये जो यू है ये भैया मास को रिप्रेजेंट करता है। यू को हम यूनिफाइड मास कहते हैं। अगर इसके बारे में आपको डिटेल्स पढ़ना है तो पिछले चैप्टर में मैंने बताया इसके बारे में, ठीक है। तो देखो भैया एक का मास होता है थर्टी फाइव यू, एक का मास होता है thirty seven U, in ratio three ratio one. तो जो थर्टी फाइव और थर्टी सेवन होता है वो थ्री रेशियो वन के फॉर्म में होता है। यानी कि अगर मान लो सौ परसेंट है पूरा, तो सौ में से पचहत्तर परसेंट ये वाला होता है, पच्चीस परसेंट ये वाला होता है। What should we take the mass of chlorine atom, तो इन दोनों में से हम कौन सा किसका मास लेंगे। अगर मान लो कोनो मनई आता है और स्मार्ट बनता है अपने आप को खूब और पूछ लेता है हम लोगों से कि क्लोरीन का मास बताओ, तो कैसे बताओगे? थर्टी फाइव वाला बताओगे, थर्टी सेवन वाला बताओगे, मूड़ी खजुआते रह जाओगे वहां पर। तो मूड़ी मत खजुआना, उसी के बारे में हम निकालने जा रहे हैं इसका क्या मास होगा, ठीक है। यानी कि इसका कौन सा आप मास बताओगे उसको, इसके बारे में समझते हैं। तो देखो भैया अगर आप रियलिटी में देखोगे, पहले ही आपको मैं बता देता हूँ, जो क्लोरीन का मास होता है वो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यू होता है। अब ये जो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव यू, अब आप देखोगे ना तो इसमें दिख रहा है ना तो इसमें दिख रहा है, तो इन दोनों का जो एवरेज होता है वही चीज़ ये आता है, समझ गए। तो अगर आपको दो तीन आइसोटोप दिए हैं तो उन दो तीन का आप एवरेज निकाल लो, तो जो एवरेज निकल के आएगा ना वही उसका मास होता है। अब हम यहाँ पर क्लोरीन का निकालने चल रहे हैं। क्लोरीन का आपको भैया पहले ही बता दिया गया है थर्टी फाइव यू और थर्टी सेवन यू. तो जो थर्टी फाइव यू है वो चार में से तीन थर्टी फाइव यू है और जो थर्टी सेवन है वो चार में से एक है, यानी कि सौ में से अगर देख लोगे तो पचहत्तर परसेंट तो थर्टी फाइव यू है और सौ में से पच्चीस परसेंट ये है। अब देखो यहाँ पर क्या बात आती है, देखो थर्टी फाइव यू कि ये कितना परसेंट है, ये है भैया लगभग पचहत्तर परसेंट, क्योंकि आपको वहाँ थ्री रेशियो वन दिया गया है ना, यानी कि चार में से तीन तो खाली ये है, यानी कि सौ में से पचहत्तर परसेंट थर्टी फाइव वाला है। और दूसरा थर्टी सेवन वाला कितना है, थर्टी सेवन वाला पच्चीस परसेंट है। जब सेवेंटी फाइव यही हो गया तो बचा कितना, पच्चीस परसेंट। तो हमने ये तो निकाल लिया कितना कितना परसेंट है। अब इसका एवरेज निकालते हैं। तो हमें क्या करना है, केवल इन दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन, इस दोनों का भी मल्टीप्लिकेशन और बीच में इसको जोड़ देंगे। इन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन आएगा और इन दोनों का दोनों को जोड़ देंगे, आपका एवरेज निकल के आएगा। देखो कैसे, thirty five into seventy five percent, देखो अब यहाँ परसेंट है तो परसेंट जब लगा रहता है तो उसको आप क्या करते हो, उसकी जगह आप अपॉन में सौ लिख देते हो, ठीक है। जब भैया आप कभी रिजल्ट उजल्ट आता होगा, जब आप परसेंटेज निकालते होगे तो डिवाइड बाई सौ करते होगे ना, तब आपका बयालीस परसेंट आता होगा। तो वैसे यहाँ पर भी देखो, अब क्या करेंगे हम प्लस लगा देंगे, तो thirty seven into twenty five upon सौ, और जब इसको आप सॉल्व कर लोगे पूरा ना, तो आपको क्या मिलेगा, आपको यही चीज़ मिल जाएगा। समझ गए। तो क्या करना है, अगर आपसे ऐसे कुछ भी क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में न्यूमेरिकल के तौर पर, कुछ नहीं करना है, आपको दिया रहेगा भैया कौन उसका मास कितना है, इतना इतना उसका आइसोटोप है, यानी कि इतना इतना उसका मास है, और उसके बाद आपको रेशियो दिया है, तो रेशियो दिया गया तो आप जान ही जाओगे कितना कितना परसेंट होगा, बस उन्हीं को मल्टीप्लाई करके बीच में प्लस लगा दो, सॉल्व कर दो, आंसर आ जाएगा। तो अगर आप इतना भी करके आ जाते हो ना, तब भी आपको कुछ ना कुछ नंबर मिलेगा ही। अब हम बात करते हैं आइसोटोप्स के अप्लीकेशन के बारे में, यानी कि आइसोटोप्स कहाँ कहाँ पर यूज होता है। तो पहला इसका अप्लीकेशन आता है, an isotope of uranium is used as fuel in nuclear reactor. यानी कि जो यूरेनियम होता है, यूरेनियम आप सुने नहीं होंगे तो यूरेनियम बता दूं, ये भैया एक एलिमेंट होता है। तो ये जो यूरेनियम होता है, ये जो इसका जो आइसोटोप होता है वो एज अ फ्यूल यूज होता है इन न्यूक्लियर रिएक्टर। ये सब आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे अच्छे से, यहाँ पर बस ये याद कर लो। और देखो दूसरा पॉइंट आता है an isotope of cobalt. Cobalt भी एक एलिमेंट होता है, उसका जो आइसोटोप होता है is used in treatment of cancer, cancer के ट्रीटमेंट में यूज होता है। An isotope of iodine, iodine का जो आइसोटोप होता है उसको यूज किया जाता है भैया गोइटर, यानी कि घेंगा में वही जो गटई फूल आती है। अब बात करते हैं क्या होता है आइसोबार। तो आइसोबार भैया होता है मास नंबर सेम होता है जिसका, लेकिन उसका एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है, उसको हम क्या कहते हैं, आइसोबार कहते हैं। इसका एग्जांपल है जैसे भैया ऑर्गन और कैल्शियम। तो देखोगे आर्गन में क्या है, देखोगे इसका मास नंबर ऊपर चालीस, कैल्शियम का भी चालीस, यानी कि दोनों का मास नंबर सेम है। लेकिन अगर आप देखोगे इसका एटॉमिक नंबर, तो इन दोनों भगवती धरे का एटॉमिक नंबर अलग अलग है। ऑर्गनवा का अट्ठारह है और कैल्शियम का बीस है। तो देखोगे इन दोनों का एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, लेकिन मास नंबर वह सेम है, इसलिए ये दोनों एक दूसरे क्या है, आइसोबार्स हैं। और अगर आप ऑर्गन में देखोगे तो इसमें अट्ठारह प्रोटॉन और बाईस न्यूट्रॉन होते हैं, और कैल्शियम में बीस प्रोटॉन और बीस न्यूट्रॉन होते हैं। ये तो मैंने एक्स्ट्रा नॉलेज दे दी, बस आप इतना जानो कि ऑर्गन में देखोगे चालीस है और कैल्शियम में भी चालीस है, मास नंबर, मास नंबर दोनों का सेम है। लेकिन अगर आप एटॉमिक नंबर देखोगे तो इसका अट्ठारह, इसका बीस है, यानी कि दोनों का अलग अलग क्या है, एटॉमिक नंबर है, इसलिए ये दोनों क्या है, एक दूसरे के आइसोबार्स हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा ये चैप्टर। तो यहाँ पर ये चैप्टर पूरा हो जाता है खत्म। आई होप आपको पूरा ये चैप्टर समझ में आया होगा। तो यहाँ पर होती वीडियो एंड। वीडियो पसंद आई हो तो करिएगा अपने मौसा के पास सेंड, ताकि वो भी कुछ पढ़ ले। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।